Good afternoon बच्चों। हम लोग यहाँ पर एक बार फिर से न्यू लाइट के प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा हुए हैं। कल वाले यानी 18 जनवरी वाले neet test series के उन मोस्ट डाउटफुल क्वेश्चंस को, पजल को सॉल्व करने, जो ज़्यादातर बच्चों ने गलत कर दिए हैं। अभी मैं देख रहा था तो छोटी-छोटी गलतियाँ थीं और singh sir के मिशन के तहत जो उनका एक बड़ा सपना है, महान है कि पढ़ने का अधिकार सबको और सारे बच्चों को सारी सुविधाएँ मिलनी चाहिए, तो उन्हीं के मिशन के तहत, उन्हीं के संरक्षण में और उन्हीं के दिशा निर्देश पर हम लोग जुटे हुए हैं। और इसी योजना में पहले पेपर हुआ, फिर उसका डिस्कशन हुआ और अब जो बच्चों में जिन क्वेश्चंस में सबसे ज़्यादा लगे कि वो कंफ्यूजिंग हैं, गलत हो रहे हैं, तो उनको लेके एक बार फिर से हम लोग हाजिर हैं। तो देर न करते हुए एक एक करके क्वेश्चन लेते हैं। और ये पहला क्वेश्चन है, The centripetal force acting on a satellite orbiting round the Earth and the gravitational force of Earth acting on the satellite both equal to F, the net force on the satellite is. Maximum बच्चों का गलत हुआ है, 1481 बच्चों का, और इसमें सिर्फ ये एक लैंग्वेज की प्रॉब्लम है कि जैसे मान लीजिए ये अर्थ है और इसके चारों तरफ कोई सैटेलाइट घूम रहा है, और तो इस पे भाई फोर्स तो देखो एक ही लगता है, फोर्स यहाँ पर लगता है gravitational force, F is equal to G M E M upon R square, सिर्फ यही फोर्स लगता है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है? तो देखो जो सेंट्रीपिटल फोर्स है ना, वो एक्चुअली मास और एक्सेलरेशन का प्रोडक्ट है। मास और एक्सेलरेशन सर्कुलर ऑर्बिट करते हुए पार्टिकल का M V square upon R होता है। तो जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगा, that is the force acting on the satellite, this is the only force which is acting, सिर्फ यही एक्ट कर रहा है। तो इसमें न्यूटन सेकेंड लॉ लगा दिया कैसे? जैसे सैटेलाइट घूम रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है, तो हमें मालूम है सर्कुलर मोशन में जो नेट फोर्स लगता है सेंटर की ओर वो M V square upon R होता है, उसी को हम लोग सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। तो सेंट्रीपिटल फोर्स कोई ऐसा फोर्स नहीं है जो लगता है। एक्चुअली जैसे अगर कोई पार्टिकल सर्किल में चल रहा है, रेडियस आर है, इसकी वेलोसिटी v है, तो इस पे मान लीजिए कई फोर्स लग रहे हैं, F1 लग रहा है, F2 लग रहा है, और इन सब का जो इधर मान लीजिए F3 भी लग रहा है, तो इन ती-, अगर ये पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है तो इन तीनों का रिजल्टेंट इतना बचेगा, और हम लिखेंगे resultant of F1 plus F2 plus F3 is equal to mass into V square upon R. Resultant of these forces along the radial line, इसी को सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। न ये कैंसिल करता है न जुड़ता है। ये बिल्कुल वही चीज है जैसे एक ब्लॉक है टू के जी पर, इस पे दस न्यूटन का फोर्स लगाओ तो दस is equal to two into A करेंगे तो ए बराबर फाइव आ जाएगा। तो तुम कह दो कि इस पे दो फोर्स लग रहे हैं, एक टेन न्यूटन का भी लग रहा है और एक एम ए यानी दस न्यूटन का लग रहा है, तो नेट कितना लगा? तो टेन इंटू ए फोर्स थोड़ी लग रहा है, टेन इंटू ए तो जो फोर्स लग रहा है मास टाइम्स एक्सेलरेशन है, एम ए है। उसी तरीके से सर्कुलर मोशन में ये नेट फोर्स लग रहा है इतना पार्टिकल का, और इनका रिजल्टेंट सेंटर की ओर जा रहा है, और that is equal to mass into acceleration in circular motion. तो यहाँ पर ना तो ये जीरो होगा ना ये टू एफ होगा, ये एफ आंसर होगा इसका। तो सेंट्रीपिटल फोर्स लगने वाला फोर्स नहीं है, बल्कि जब पार्टिकल पर कई फोर्स लगे रहते हैं और वो स्टिल सर्कुलर मोशन करता है तो सेंटर की ओर नेट बचने वाला फोर्स है। तो जो रिजल्टेंट फोर्स सेंटर की ओर बचता है उसी को हम सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं और उसी को एम इंटू ए लिखते हैं। ये न्यूटन सेकेंड लॉ चल रहा है, एफ बराबर एम ए, लेकिन चूँकि सर्कुलर मोशन करने वाले पार्टिकल का acceleration V square upon R होता है, तो हम लिखते हैं कि resultant force is equal to M V square upon R. तो बहुत ही फंडामेंटल मिस्टेक है और ये फिजिक्स की बारीकियाँ हैं। हम लोग क्वेश्चन तो करते रहते हैं लेकिन ये छोटी-छोटी बातें ध्यान नहीं देते हैं, आगे से ध्यान रखिएगा।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये भी कई बच्चों ने गलत किया, वन थ्री फाइव सेवन बच्चों ने गलत किया है। तो देखिए ये सरफेस ऑफ अर्थ है, यहाँ पार्टिकल है और इसकी टोटल एनर्जी है ई बराबर minus G M M upon R, where M is the mass of earth. इसके सेंटर पे मान लिया ये डिस्टेंस आर। अब यहाँ पर एक कोई ऑर्बिट है और इसका अल्टीट्यूड टू आर है और मुझे यहाँ पर इसको सैटेलाइट बनाना है। तो अगर यहाँ पे कोई सैटेलाइट है तो उसकी एनर्जी कितनी हो जाएगी, माइनस जी एम एम, और टोटल एनर्जी का फॉर्मूला कितना होता है, टू इंटू आर, तो ये आ जाएगा टू इंटू थ्री आर, ये आ गया भैया। तो अगर ये सैटेलाइट में घूम रहा है तो सैटेलाइट की एनर्जी इतनी होनी चाहिए, और इतनी एनर्जी तो यहाँ पर पहले से है, बाकी कहाँ से आएगा, तो बाकी काइनेटिक एनर्जी दे देंगे। तो K minus G M M upon R is equal to minus G M M upon six R. तो कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, G M M upon R minus six minus G M M upon six R. अब सॉल्व करना बड़ा सिंपल है, यहाँ छः से मल्टीप्लाई दोनों तरफ कर दीजिए, ये देखिए तो ये न्यूमरेट डिनोमिनेटर बराबर हो गए, तो five G M M upon six R हो गया। ये पहला आंसर। सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी का डिफरेंस नहीं लेना है, क्योंकि अगर उतनी एनर्जी दे दी, मान लो आपने यहाँ की ये पोटेंशियल एनर्जी है, यहाँ की पोटेंशियल एनर्जी के बराबर कर दिया, अगर मान लीजिए ऐसे कर दिया, कुछ लोगों ने ऐसे किया होगा, minus G M M upon R equal to minus G M M upon three R, ये पोटेंशियल एनर्जी। तो मालूम है क्या होगा, ये पार्टिकल यहाँ पहुँच तो जाएगा लेकिन इसकी एनर्जी जीरो हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी, तो ये टप्प से नीचे गिर पड़ेगा अर्थ की ओर। हमें पहुंचाना है, उसे सैटेलाइट बनाना है, तो टोटल एनर्जी ये लेनी पड़ेगी, और टोटल एनर्जी ये होती है।
ठीक है, तो काफी ज्यादा बच्चों को गलत हुआ है। और हमेशा याद रखा करिए, अगर सरफेस से किसी पार्टिकल को यहाँ तक पहुंचाना है तब ये करेंगे, और अगर उसको सैटेलाइट बना के ऑर्बिट चेंज करनी है तब वो करेंगे। Which of the following state that the good observers are good emitter? तो बहुत ही फेमस रूल है, किरचॉफ ने ये बताया था और it was given by Kirchhoff's. ये वही सर्किट वाले हैं और R E S H double E एक ऋषि नाम के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए थे और इन एक्सपेरिमेंट्स के बेस पे किरचॉफ ने ये कंक्लूजन दिए थे। प्लैंक्स लॉ आपका रेडिएशन वाला है, Stefan's law E proportional to T to the power force law है, ये लैम्डा एम इंटू टी बराबर कांस्टेंट वाला है, और प्लैंक्स लॉ ऑफ रेडिएशन होता है वो E lambda max proportional to T to the power five. इसको भी वीन्स ने एलिबरेट किया था। तो बहुत सारे लॉ हैं, कौन क्या बताता है ये मालूम होना चाहिए, और अगर थ्योरी याद होगी तो इसमें कंफ्यूज, कंफ्यूजन हो जाता है, इतने सारे लॉज हैं तो उसको बहुत कायदे से मगअप कर लीजिए, याद करना पड़ेगा, उससे छुटकारा नहीं। Dimensional formula for thermal resistance, तो थर्मल रेजिस्टेंस होता है आर एच बराबर theta one minus theta two upon heat current Q dot, where Q dot is equal to Q upon T, और कुछ लोग इसको एच भी कहते हैं। तो इसकी डायमेंशन तो केल्विन हो गई, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, टेम्परेचर की डायमेंशन के, तो theta one minus theta two की भी डायमेंशन के, और क्यू मतलब एनर्जी, तो ये क्यू डॉट है तो यानी energy M L square T minus two upon time यानी टी, तो ये बनेगा M minus one L minus two T to the power three और के, और जो इसमें से कोई भी नहीं है तो नन ऑफ दीज इसका आंसर है। और सोल्यूशन में गलत छप गया था तो बट आपकी कॉपी इसी चौथे वाले से चेक हुई है, करेक्शन करा दिया गया था उसमें, ठीक है।
A body of mass m kg starts falling from a point 2r above the earth's surface. Its kinetic energy when it has fallen to a point r above the earth's surface. तो ये टोटल एनर्जी कंजर्वेशन का क्वेश्चन है। ये रेडियल लाइन है और अर्थ की सरफेस से टू आर डिस्टेंस पर कोई एक पॉइंट है, सपोज P, और यहाँ से किसी पार्टिकल m मास के पार्टिकल को ड्रॉप किया गया और फिर एक और पॉइंट आ गया जो कि अर्थ की सरफेस से सिर्फ r डिस्टेंस पर है। इस पॉइंट को कह देते हैं Q, और यहाँ पर इसकी काइनेटिक एनर्जी पूछी गई। वेलोसिटी भी पूछ सकता था, लगेगा एनर्जी कंजर्वेशन से। तो यहाँ की potential energy minus G M M upon three R, ये पोटेंशियल एनर्जी है, two R plus R, R plus H होता है, और वहाँ की काइनेटिक एनर्जी जीरो, और यहाँ पे मान लीजिए काइनेटिक एनर्जी की है और potential energy G M M upon two R, ये इसकी डिस्टेंस सेंटर से आर। तो के बराबर G M M upon two R minus G M M upon three R, ये उधर जाके प्लस हो गया, ये माइनस बना है। तो इसको ऊपर नीचे तीन से गुणा कर दीजिए और इसको ऊपर नीचे दो से गुणा कर दीजिए, तो सिक्स आर नीचे आ गया और three minus two G M M आ गया। सेकेंड वाला answer. Energy conservation because gravity force is acting and that is conservative. Force between two objects of equal masses is F. तो ये मास m है, ये मास m है, सपोज इनके बीच की डिस्टेंस r है, तो इनके बीच का फोर्स F है। तो G, G M square upon R square equal to F. अब 25% of mass of the one object is transferred to the other. तो ये m था, ये भी m था, तो m का 25% कितना होता है? M बाई फोर होता है। तो यहाँ से m minus m by four minus हो जाएगा और वहाँ पे m बाई फोर प्लस हो जाएगा, क्योंकि एक पार्ट इसका जो एम बाई फोर है वो इससे निकाल के यहाँ पहुंचा दिया जाएगा। तो ये बचा थ्री एम बाई फोर और ये आ गया फाइव एम बाई फोर। तो नया फोर्स कितना हो जाएगा? F new G three M by four five M by four और अपॉन आर स्क्वायर। तो G M square upon R square into fifteen by fifteen by sixteen. तो यहाँ एफ रख दीजिए, F into sixteen by fifteen, उल्टा लिख गया मैं, fifteen upon sixteen. Third answer. Straight forward question था, इससे सिंपल क्या क्वेश्चन होगा। लेकिन 922 लोगों का गलत हुआ है। एक्चुअली वो ट्रांसफर नहीं समझ पाए, किसी ने किसी में जोड़ दिया, किसी ने किसी पर घटा दिया, यही सब हुआ है। ट्रांसफर का मतलब एक से तो 25% निकाला और उसको दूसरे को दे दिया। Two bodies of masses m and 4m, m and 4m are placed at a distance r. The gravitational potential at a point on the line joining them where gravitational field is zero. तो सपोज ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, and there is a point P where field is zero. तो सपोज ये डिस्टेंस x है, तो पहले तो हम निकालें कि ये x कितना है और उसके बाद फिर इसी पॉइंट पर पोटेंशियल निकालना है। तो x निकाल लेते हैं, और x निकालने का एक डायरेक्ट फार्मूला भी है, वो होता है under root m upon under root four m plus under root m और इंटू आर। तो एम एम कट गया, आर बाई थ्री आ जाएगा। ये डायरेक्ट फार्मूला है। नीचे दोनों मासेस के स्क्वायर रूट को जोड़ दिया है, root four m plus root m, और जिससे डिस्टेंस निकालनी है ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया है। इसको आप फ्रीक्वेंटली यूज कर सकते हो, और अगर नहीं करना चाहते हो तो भाई पूरा कर लो। एम की वजह से फील्ड इधर होगी ई वन और यहाँ पे हो जाएगी ई टू, तो ई वन कितना हो जाएगा G M upon X square बराबर G into four M upon R minus X का स्क्वायर।
This is x. तो इससे भी आप निकाल सकते हो एक्स, वही आएगा। अब मुझे निकालना है यहां पर पोटेंशियल, तो पहले की वजह से potential minus G M upon X और x is R by three, और दूसरी की वजह से potential minus G four M upon R minus X, तो ये आर माइनस एक्स हो जाएगा, तो ये टू आर बाई थ्री आ जाएगा, तो upon two R by three. दोनों को कई चीजें कॉमन हो जाएंगी, minus three G M by R और minus three into four G M by two R. तो यहाँ दो से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, डिनोमिनेटर सेम कर देंगे, टू टू, तो टू आर नीचे हो गया और अट्ठारह हो गया, माइनस जी एम बारह छः अट्ठारह, कुछ गड़बड़ हो गया, हाँ ये सॉरी मैं गड़बड़ कर रहा था, मिल तो रहा है minus nine G M by R, ये आंसर आ रहा है, ये आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Thirty four, in planetary motion the angular momentum conservation leads. तो ये थ्योरी का क्वेश्चन है। मान लीजिए ये एलिप्टिकल ऑर्बिट है और पार्टिकल यहां से यहां तक गया, तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम से मेरे पास areal velocity D A by D T आती है एल बाई टू एम, और चूंकि मोमेंटम कंजर्व रहता है तो इसका मतलब है कि particle sweeps out equal area in equal interval of time, जो कि केपलर का सेकेंड लॉ है। तो ये law of conservation of angular momentum से आया है, तो ये सेकेंड आंसर इसका सही रहे। ये थ्योरी का क्वेश्चन है, इसे लर्न कर लीजिए और साथ में ये भी याद कर लीजिए कि एरियल वेलोसिटी इतनी होती है, ये भी किसी न्यूमेरिकल में कराई जा सकती है।
The ratio of thermal coefficient of conductivity, ratio of length पूछ रहे हैं। तो मान लिया ये दो रॉड्स हैं, इनकी लंबाई L1 L2 है, क्रॉस सेक्शन एरिया ये कह रहे हैं सेम है, same thickness, material of same thickness, तो एरिया ये सेम हो गया। थिकनेस मीन्स कंस्ट्रक्शन एरिया, और इनके रेजिस्टेंसेस बराबर हैं, थर्मल रेजिस्टेंस इज सेम। तो इसका रेजिस्टेंस हो गया L1 अपॉन इसकी conductivity 5 K A is equal to L two upon three K A. तो के ए के ए कैंसिल हो गया, तो L one upon L two is equal to five by three. First answer. एक एक लाइन के छोटे छोटे क्वेश्चन थे, 699 बच्चों ने इसको गलत किया। A body of mass 500 G is upward, ये 500 ग्राम है, इसको ऐसे ऊपर उठा दिया गया है, वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकेंड है और ये ऐसे नीचे आ जाती है, और टोटल टाइम दिया गया है 20 सेकेंड। तो मान लिया इसकी प्रोजेक्शन स्पीड u बराबर 20, तो टोटल आने जाने का टाइम आप जानते हैं प्लेनेट में two U upon G that is equal to 20। तो टू इंटू ट्वेंटी अपॉन टेन, अब यही गड़बड़ ना करिएगा, अगर यहाँ पे 10 रख देंगे तो ये 20 नहीं आएगा, मतलब उस प्लेनेट पर g की वैल्यू कुछ और है, तो बराबर 20, तो 20 से 20 कट गया, g बराबर 2 आ गया। तो वेट कितना हो जाएगा? वेट बराबर एम जी, मास लो लेकिन केजी में लो 1000, और जी की वैल्यू 2 है, तो आंसर 1 न्यूटन का ये वेट आ जाएगा। It is of 1 newton. तो इस तरीके से बेटा ये दसों क्वेश्चन पूरे हो गए, और उम्मीद है आप लोग गलती नहीं करेंगे। तो अगले 10 के दम में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। All the best, thank you.
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और पूरी तरीके से एनर्जेटिक होंगे। मैं आपका केमिस्ट्री मेंटर विमल सर आपका अपने बेहतरीन New Light Neet चैनल पे स्वागत करता हूं। अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको। दोस्तों, singh sir के इस शानदार मिशन के साथ हम आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। कल यानी कि 18 दिसंबर 2022 को आपका जो all India NEET test 11 हुआ था, उसमें केमिस्ट्री में आप लोगों ने जो भी क्वेश्चन को सबसे ज़्यादातर गलत किया है, चलिए उसको वन बाय वन उसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 85 की मैं बात करूं, कह रहा है से पूछा जा रहा है आपसे, और एलाइल कार्ब एनायन की बात कह रहा है यहाँ पे, एलाइल कार्ब एनायन। तो एलाइल कार्ब एनायन होता क्या है भाई? सबसे पहले हम जाने कि एलाइल कार्ब कार्ब एनायन होता क्या है, तो चलिए देख लेते हैं। सपोज करो आ, मैं अगर बात करूं तो डबल बॉन्डेड कार्बन के जस्ट बगल वाला जो पोजीशन होता है उसे हम लोग बोलते हैं एलाइलिक पोजीशन। क्या बोलते हैं? एलाइलिक, एलाइलिक पोजीशन बोलते हैं। और उस एलाइलिक पोजीशन पे यदि कार्बन प्रेजेंट है तो उसे हम लोग बोलेंगे एलाइलिक कार्बन। अब यहाँ पे एलाइल कार्बन एनायन की बातें कही जा रही है, इसका मतलब कार्बन एनायन किसे कहते हैं? कार्बन के ऊपर निगेटिव चार्ज का आ जाना। तो यहाँ पे अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे निगेटिव चार्ज आप दे दो और यहाँ पे एच टू, तो यानी कि इसे हम बोलेंगे एलाइल कार्ब एनायन। इसका शेप आपसे पूछा जा रहा है, तो शेप को बताने के लिए क्या करते हैं, हाइब्रिडाइजेशन आप निकाल लो। कैसे निकालते हैं दिखाते हैं। तो देखो आ, क्या करो कि आप स्टेरिक नंबर निकालो। Number of hybrid orbital is equal to number of lone pair plus number of sigma bond. तो लोन पेयर जो है ये रेजोनेंस यानी कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट करेगा। क्यों? डबल बॉन्डेड है यहाँ पे इसके पास, तो ये लोन पेयर अब लोकलाइज्ड कंडीशन में नहीं है। हम हाइब्रिड ऑर्बिटल में उसी लोन पेयर को काउंट करते हैं जो लोकलाइज्ड कंडीशन में होता है, और वो डीलोकलाइज्ड में हो गया, यानी लोन पेयर इसका डीलोकलाइजेशन करने लगा। अब वो डीलोकलाइजेशन करने लगा तो उसको हाइब्रिड ऑर्बिटल में आप काउंट नहीं करेंगे, तो क्या हो जाएगा, सिग्मा कितना बॉन्ड बनाया, तीन, लोन पेयर कितना रखा है, जीरो, क्या आएगा एस पी टू। और यहाँ पे इसका अगर एस पी टू आया तो इसका जो लोन पेयर है वो जीरो है, यानी अब ज्योमेट्री में जब डेविएशन आती है तो उसे हम शेप कहते हैं। लोन पेयर इसका यहाँ जीरो है तो वो डेविएशन होगा नहीं, तो जो उसकी ज्योमेट्री होगी वही उसकी क्या हो जाएगी, शेप। तो एस पी टू आया तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, प्लेनर, ये आपका हो जाएगा प्लेनर।
प्लेनर, इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा। तो आप बहुत अच्छा क्वेश्चन था। एलाइलिक कार्बेनाइन के बारे में आपको पता होना चाहिए। इस एलाइलिक पोजीशन के द्वारा हम कई कई कंपाउंड बना लेते हैं, इसी के बिहाफ पे नाम दिए जाते हैं, जैसे एलाइल अल्कोहल, यहाँ पे क्या लगा दो, अल्कोहल लगा दो आप, एलाइल क्लोराइड तो वहाँ पे सी एल लगा देंगे। तो इसके अकॉर्डिंग देखें तो जब कभी डबल बॉन्ड के जस्ट बगल वाले पोजीशन पे या डबल बॉन्ड के जस्ट नियर बाई पोजीशन पे अगर कोई एटम लगता है तो उसे हम लोग बोलते हैं एलाइलिक पोजीशन पे वो एटम लगा है। यहाँ पे कार्बन है, उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज, तो हम बोलेंगे एलाइल कार्बेनायन। अब इसका एलाइल कार्बेनायन, इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालें तो sp2, अब ये प्लेनर हो जाएगा sp2 के अकॉर्डिंग। तो अगर मैं बात करूँ तो सभी sp2 इसमें होंगे, ठीक। तो इसके अकॉर्डिंग देखा गया तो ये प्लेनर होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप इसका भी निकालोगे तो sp2 और इसका भी sp2, ठीक। तो ये आपका इसका हाइब्रिडाइजेशन के जरिए हम बता दिए इसका प्लेनर शेप, इसका प्लेनर सेकेंड वाला आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ tertiary butyl carbanion is less stable than methyl carbanion. जब कभी किसी के बारे में आपको पूछा जाए कि स्टेबिलिटी के बारे में बताओ, तो स्टेबिलिटी हम तभी बता पाएँगे जब उसका अनस्टेबल का कारण पता हो। कि प-, सबसे पहले पता करो कि वो अनस्टेबल क्यों है। तो अगर मैं कार्बेनायन की बात करूँ तो कार्बेनायन जो होता है, इसके ऊपर निगेटिव चार्ज, कार्बन के ऊपर निगेटिव चार्ज, ये अनस्टेबल क्यों होता है? क्योंकि कार्बन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बहुत कम होती है और वो लोन पेयर रखा है, इसकी लोन पेयर रखने की औकात है नहीं और ये लोन पेयर रखा हुआ है, तो इसी की वजह से वो अनस्टेबल है। तो यहाँ पे एनर्जेटिक, एनर्जेटिक लोन पेयर की वजह से यह कार्बेनायन अनस्टेबल होता है, इसकी वजह से अनस्टेबल होता है, अनस्टेबल। तो कोई ऐसा ग्रुप लग जाए जो इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कम करे, खींचे, तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी। या आप यह कह लो कि यह जो लोन पेयर है यह कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर ले या डीलोकलाइजेशन करने लगे तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, ठीक। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो, अ, तो इसके अकॉर्डिंग देखें तो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बेनायन जो होता है वह directly proportional to minus I effect. Minus I effect मतलब जो इलेक्ट्रॉन खींचे, जितना इलेक्ट्रॉन खींचने वाले ग्रुप लगेंगे इसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, हाँ। और inversely proportional to plus I effect, plus I effect के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है। भाई प्लस आई इफेक्ट का मतलब क्या, ग्रुप आप बढ़ाने वाले दोगे तो पहले ही से अनस्टेबल है वो, उसके पास इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, आप उस पर इलेक्ट्रॉन और बढ़ा रहे हो तो अनस्टेबल हो जाएगा। तो वह ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींच के कम करे, क्यों? क्योंकि इसके पास energetic lone pair of electron है, इसी की वजह से वो अनस्टेबल है। तो कोई एक ऐसा ग्रुप जो खींच के कम करेगा तो उसकी स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, या वह कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर ले, ये तरीका है इसका, ठीक। तो ये हो गया इसके कंसेप्ट के अकॉर्डिंग। अब मैं क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, ये पता किया कि काहे ये अनस्टेबल होता है, तो पता चल गया एनर्जेटिक लोन पेयर प्रेजेंट है इसी की वजह से। तो कौन बढ़ाएँगे, माइनस आई इफेक्ट वाले बढ़ाएँगे और जो प्लस वाले होंगे वो घटाएँगे। तो अगर मैं टर्सरी ब्यूटिल कार्ब एनायन की बात करूँ, टर्सरी ब्यूटिल कार्ब एनायन, यह कार्ब एनायन है और हमको पता है कि यह जो ग्रुप है, ये, ये सभी के सभी जो ग्रुप हैं ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाने वाले हैं, ये प्लस आई इफेक्ट लगाते हैं। तो जितना ज्यादा प्लस आई इफेक्ट लगेगा उसकी स्टेबिलिटी उतना कम होती चली जाएगी। इस कंसेप्ट के according stability of carbanion is inversely proportional to plus I effect, इसके अकॉर्डिंग होता है। तो ये कह रहा है कि tertiary butyl carbanion is less stable than methyl carbanion, मतलब इससे सी एच थ्री इससे कम, ठीक। तो ये बात सही है क्योंकि यहाँ पे तो कोई ऐसा ग्रुप है नहीं, कोई ऐसा ग्रुप लगा नहीं है कि जो इसको इलेक्ट्रॉन दे के और इसका और इसको अनस्टेबल ज्यादा करे यहाँ पे, बट यहाँ पे तो इसको हाई अनस्टेबल कर दे रहे हैं क्योंकि तीन यानी टर्सरी है, यहाँ पे तीन डिग्री वाले जो एल्काइल, अ, एल्काइल है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसको बढ़ा रहे हैं थ्री डिग्री का। तो इसके अकॉर्डिंग देखिए तो यहाँ बढ़ाने वाले ग्रुप ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देने वाले ज्यादा, बढ़ाने वाले ज्यादा है। इसके अकॉर्डिंग आपका ये स्टेटमेंट तो सही हो गया, यहाँ पे कोई ग्रुप लगा नहीं है, तो पहला वाला स्टेटमेंट सही, ठीक। अगर मैं दूसरे स्टेटमेंट की बात करूँ, the hyper conjugation effect of the three methyl group in tertiary butyl carbanion make it less stable than methyl carbanion, बिल्कुल गलत। क्यों? क्योंकि हाइपर कंजुगेशन एक प्रकार का हाइपोथेटिकल फेनोमेना होता है। जब लोगों को, अ, रेजोनेंस के जरिए, इंडक्टिव इफेक्ट के जरिए, किसी और कारण के जरिए जब कंपाउंड के बारे में पता नहीं हो पा रहा था, तो दो साइंटिस्ट आए, बेकर एंड नाथन, जिन्होंने हाइपर कंजुगेशन को डिस्क्राइब किया 1935 में। इसलिए हाइपर कंजुगेशन को हम लोग बेकर एंड नाथन इफेक्ट भी बोलते हैं। और हाइपर कंजुगेटिंग स्ट्रक्चर जब ड्रॉ करते हैं तो वहां पे क्या होता है, बॉन्ड टूटता है, इसलिए इसको नो बॉन्ड रेजोनेंस भी बोलते हैं हाइपर कंजुगेशन को। और कभी-कभी इसको सिग्मा पाई कंजुगेशन भी बोलते हैं। तो ये जो हाइपर कंजुगेशन होता है, हमको पता है कि रेजोनेंस में पाई इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइजेशन करते हैं, लेकिन हाइपर कंजुगेशन में सिग्मा इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज करता है, वह इन्वॉल्व होता है सिग्मा इलेक्ट्रॉन। अब वह कितने, अब हाइपर कंजुगेशन कितने टाइप्स का होता है, तो हाइपर कंजुगेशन की यदि मैं बात करूँ हाइपर कंजुगेशन की, तो दो केस में मिलता है। एक जिसमें सिग्मा और पाई इन्वॉल्व होते हैं कंजुगेशन, मतलब डीलोकलाइजेशन में, किसके थ्रू, सिग्मा और पाई के थ्रू होता है, तो हा-, सिग्मा पाई हाइपर कंजुगेशन बोलते हैं। और एक में होता है सिग्मा पी ऑर्बिटल के साथ, तो इसे हम सिग्मा पी हाइपर कंजुगेटिंग बोलते हैं, ठीक। तो अगर ये किसमें पाया जाता है, तो बेसिकली ये एल्कीन और बेंजीन में देखने को मिलता है, ये दूसरा वाला। और यह आपका देखने को मिलता है कार्बोकेटायन और दूसरा फ्री रेडिकल। यानी हाइपर कंजुगेशन हम इन्हीं के बारे में देखते हैं। हाइपर कंजुगेशन अप्लीकेबल होता है alkene, benzene, carbocation, free radical पे। कार्ब एनायन पे कभी हाइपर कंजुगेशन का इफेक्ट होता ही नहीं है, क्योंकि पी ऑर्बिटल वैकेंट होना चाहिए और कार्ब एनायन का मतलब वो फील्ड हो गया, वो इलेक्ट्रॉन से भर गया, इसलिए carbanion hyper conjugation effect show नहीं करते हैं। यहाँ पे महाशय इन्होंने बोल दिया कि हाइपर कंजुगेशन जो इफेक्ट के जरिए इन्होंने कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी बता रहे हैं, जबकि हाइपर कंजुगेशन का इफेक्ट कार्ब एनायन में पाया ही नहीं जाता, इनके अलावा नहीं पाया जाता, एल्कीन, बेंजीन, कार्बोकेटायन और फ्री रेडिकल में मिलता है। तो स्टेटमेंट जो हमारा था सेकेंड, ये गलत है पूरी तरीके से। आप अगर बताना चाह रहे हो कि काहे ये अनस्टेबल है, आप स्टेबिलिटी के बारे में बताना चाह रहे हो कार्बेनायन के बारे में, तो आप हेल्प लो इंडक्टिव इफेक्ट का। इंडक्टिव इफेक्ट के जरिए हम इसके स्टेटमेंट को एक्सप्लेन कर सकते हैं, न कि हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट के जरिए, ठीक, क्योंकि ये इन्हीं में पाया जाता है, कार्बेनायन में नहीं देखने को मिलता। तो ये स्टेटमेंट तो आपका गलत हो गया पूरी तरीके से। तो पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत, तो सेकेंड वाला आंसर। अगले क्वेश्चन की बात करें, Toluene is ortho and para directing in nature. बहुत गजब का सवाल है भाई। अब होता क्या है कि अगर मैं रेजोनेंस की यदि मैं बातें करूं तो रेजोनेंस होता है वो दो तरह का हो सकता है, मतलब दो चीज में देखने को मिलती है। आप कैसे जाने, कैसे देखने को मिलती है, देखो जैसे हाइपर कंजुगेशन जो होता है एक प्रकार का रेजोनेंस की तरह उसका बिहेवियर होता है। Hyper conjugation is the subset of resonance, उसका एक सबसेट होता है। तो जो रेजोनेंस होता है वह उसमें हम लोग दो इफेक्ट में पढ़ते हैं, रेजोनेंस को दो इफेक्ट में पढ़ते हैं, पहला मेजोमेरिक इफेक्ट और दूसरा क्या होता है hyper conjugation effect. Mesomeric effect में पाई इलेक्ट्रॉन का डिलोकलाइजेशन होता है और इसमें सिग्मा इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होते हैं, सिग्मा इलेक्ट्रॉन इसमें इन्वॉल्व होते हैं। गजब का कंसेप्ट है ये, ठीक। तो अगर मैं बात करूं भाई तो लगभग रेजोनेंस को बताने के लिए मेजोमेरिक इफेक्ट निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट, आप रेजोनेंस को मेजोमेरिक इफेक्ट भी बोल सकते हो, क्योंकि मेजोमेरिक लगभग निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट रेजोनेंस को हेल्प करता है समझाने के लिए। तो आप रेजोनेंस या मेजोमेरिक बोल सकते हो, इक्वली है। थोड़ी बहुत आप हाइपर कंजुगेशन में इसका इन्वॉल्वमेंट होता है। तो ये हाइपर कंजुगेशन जो होता है रेजोनेंस का सबसेट होता है ना, लेकिन बहुत ज्यादा प्रभावशाली कौन सा होता है, हमारा मेजोमेरिक इफेक्ट। इसीलिए हम लोग आर्डर पढ़ते हैं सबसे ज्यादा रेजोनेंस यानी मेजोमेरिक, तब hyper conjugation, then inductive effect पढ़ते हैं। तो अब यहाँ से क्या पता चला कि हमको पता है कि भाई जो रेजोनेंस होता है वह ओरिएंटेड इफेक्ट होता है, ओरिएंटेड इफेक्ट का मतलब ये हर जगह नहीं लगता, ये हर जगह एप्लीकेबल नहीं होता, मतलब हर पोजीशन पे क्या रेजोनेंस लगता है यह कहना गलत है, एक स्पेसिफिक साइट पे लगता है। अगर मैं बेंजीन की बात करूं तो बेंजीन पे सिर्फ आर्थो और पैरा पे रेजोनेंस देखने को मिलता है, हर जगह नहीं। और यह डिस्टेंस पे डिपेंड भी नहीं करता कि डिस्टेंस क्या आप बढ़, बढ़ते, बढ़ाते चले जा रहे हो तो क्या रेजोनेंस की ताकत या उसका इफेक्ट घटता या बढ़ता चला जा रहा है, नहीं, यह इक्वली लगता है, लेकिन बेंजीन रिंग पे आर्थो और पैरा पे लगता है। यह ओरिएंटेड इफेक्ट होता है। और जहां अगर इंडक्टिव इफेक्ट की यदि मैं बातें करूं तो वो हर जगह लगता है, लेकिन डिस्टेंस बढ़ने के साथ साथ वह घटता चला जाता है, क्योंकि हमको पता है कि जो इंडक्टिव इफेक्ट होता है वह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस का स्क्वायर होता है। जैसे जैसे आप डिस्टेंस बढ़ाते चले जाओगे इंडक्टिव इफेक्ट की ताकत घटती चली जाती है। इसका मतलब इंडक्टिव इफेक्ट आपका डिस्टेंस पे डिपेंड करता है, लेकिन रेजोनेंस में ऐसा कोनो, अ, तरीका ही नहीं है क्या कि क्या डिस्टेंस पे निर्भर करता है, नहीं, यह एक स्पेसिफिक साइट पे लगता है, लेकिन बेंजीन में आर्थो और पैरा पे लगता है। तो ये इसी का सबसेट है, तो यह वही काम करेगा हाइपर कंजुगेशन भी, यह भी बेंजीन रिंग में, यह भी एक स्पेसिफिक साइट को साइट पे देखने को मिलता है। और बेंजीन में, खासकर बेंजीन में आर्थो और पैरा पे देखने को मिलता है, मेटा पोजीशन पे नहीं, मेटा, मेटा पे सिर्फ इंडक्टिव इफेक्ट दिखता है। तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बातें करूं, अब इस हाइपर कंजुगेशन को तीन नाम से भी जानते हैं, अभी बता बेकर एंड नाथन, क्यों साइंटिस्ट दो दिए इसको डिस्क्राइब किए, इसको नो बॉन्ड रेजोनेंस बोलते हैं और इसको कभी-कभी, अ, सिग्मा पाई कंजुगेशन बोलते हैं। तो यदि मैं टॉलिन की बात करूं, ये सब बड़े बढ़िया कंसेप्ट होते हैं भाई। सी एस थ्री ये लगा, अब ये बेंजिलिक कार्बन, इसको बेंजिलिक कार्बन बोलते हैं, बेंजिलिक ये बॉन्ड नहीं है, ये सी एच थ्री था, इसको हम लोग बेंजिलिक कार्बन बोलते हैं, अ, बेंजिलिक कार्बन। अब इस बेंजिलिक कार्बन के पास आप देखो कि अगर, अ, हाइड्रोजन मौजूद है तो यानी इस कार्बन के पास कितना हाइड्रोजन मौजूद है, तीन, तो तीन अल्फा हाइड्रोजन मौजूद है, तो ये आपका हाइपर कंजुगेशन शो करेगा। अगर हाइपर कंजुगेशन शो कर रहा है यानी ये प्लस एच भी लगा रहा है और एल्काइल ग्रुप जो होते हैं वो प्लस आई तो लगाते ही लगाते हैं। लेकिन यह, ये जो ग्रुप है अगर हाइपर कंजुगेशन ज्यादा स्ट्रांग प्रभावशाली होता तो बात हम उसकी मानेंगे। तो ई कहेगा कि कोई अगर इलेक्ट्रोफाइल आना चाहता है तो उसको कहाँ डायरेक्ट करेगा, कहाँ भेजेगा, वो बोलेगा कि तुम या आर्थो पे जाओ या तो पैरा पे जाओ। वो उसको डायरेक्ट कर रहा है, बता रहा है कि अगर कोई इलेक्ट्रोफाइल आएगा तो उसको आर्थो या पैरा पे भेजेगा, और पैरा ज्यादा, अ, मेजर प्रोडक्ट मिलता है वहां पे, वो ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहां बढ़ाता है। ठीक, बात करें इसका तब तो अब यहाँ पे ये आर्थो और पैरा डायरेक्टिंग क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो हाइपर प्लस एच होता है आर्थो और पैरा पे किसी इलेक्ट्रोफाइल को डायरेक्ट करता है कि तुम वहां जाओ, इसलिए इसको आर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप बोलते हैं। आप इसको, और जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन के ऊपर बढ़ाते हैं उसे हम लोग बोलते हैं एक्टिवेटिंग ग्रुप, उसको हम लोग एक और नाम से बोलते हैं, एक्टिवेटिंग ग्रुप भी बोलते हैं। काहे बोलते हैं? इसलिए बोलते हैं क्योंकि यह एक्टिवेट कर दिया, बेंजीन रिंग के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा दिया, अब वो एक्टिवेट कर दिया, कोई इलेक्ट्रोफाइल अटैक करने आएगा तो वहां उसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा रहेगा आर्थो या पैरा पे, तो वहां अटैक कर ले जाएगा, तो दो प्रोडक्ट मिलते हैं, माइनर और मेजर, इसके अकॉर्डिंग मिलते हैं। तो इसीलिए ये जो इफेक्ट मिला इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से तो नहीं मिला। क्या इसमें कोई रेजोनेंस की कहावत है? बिल्कुल नहीं। ये रेजोनेंस क्या प्लस एम या प्लस आर लगा रहा है? नहीं लगाता, क्योंकि इस, इसके पास कुछ होना चाहिए, लोन पेयर या कंजुगेशन में होना चाहिए तभी लगा पाएगा। तो ये बस एच प्लस एच लगा रहा है, क्यों? क्योंकि बेंजिलिक कार्बन के पास तीन अल्फा हाइड्रोजन है और इंडक्टिव इफेक्ट तो लगा ही रहा है, लेकिन बात मानेंगे हाइपर कंजुगेशन की, क्योंकि इससे ज्यादा प्रभावशाली होता है। तो ये आर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप हो गया। तो पहला वाला इंडक्टिव इफेक्ट, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट क्या होता है? इलेक्ट्रोमेरिक एक टेम्परेरी इफेक्ट होता है, वह एक रिएक्शन को फैसिलिटेट करता है, रिएक्शन में हो, रिएक्शन को होने के लिए हेल्प करता है, टेम्परेरी इफेक्ट। किसी अटैकिंग ग्रुप के वजह से वो अपने आप को पोलराइज कर लेता है मॉलिक्यूल, जैसे आप अटैकिंग ग्रुप हटाओ फिर से उन्हीं पुनः अवस्था में आ जाएगा। तो ये यहाँ पे देखने को नहीं मिलता इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, ठीक, ये temporary effect. No bond resonance, इसी को हाइपर कंजुगेशन बोलते हैं, हाइपर कंजुगेशन थर्ड वाला आंसर हो जाएगा, ठीक। तो अगले क्वेश्चन की बात करें, which is the highly stabilized by the hyper conjugation. Hyper conjugation ये आपके दिए गए हैं, बेंजीन के ऊपर ग्रुप लगे हैं, अभी जस्ट टॉलविन के बारे में पढ़ा। तो आप क्या करो, होता क्या है कि डबल बॉन्ड का, डबल बॉन्ड, जिस डबल बॉन्ड कार्बन से जो कार्बन अटैच होता है उसे अल्फा कार्बन बोलते हैं। उसके पास जितना हाइड्रोजन होता है उसे हम लोग बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन। अगर अल्फा हाइड्रोजन मौजूद होता है तो वहां पे हाइपर कंजुगेशन की संभावना है। तो आप ये बेंजिलिक कार्बन के पास देखो, इसके पास क्या अल्फा हाइड्रोजन है? तीन है। इसके पास बेंजिलिक कार्बन के पास देखना है ना कि अदर पे, दो है। इसके पास एक नहीं, जीरो। इसके पास कम से कम तो एक है ना। तो जिस जितना ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन की वैल्यू उतना वो स्टेबल होगा हाइपर कंजुगेशन। तो ई का हो, इसके पास तीन अल्फा हाइड्रोजन है तो ये ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, तो पहला ज्यादा स्टेबल हो गया। अगले क्वेश्चन की बात करें, which is not act as electrophile. Electrophile के बारे में जानो, गजब का इस पे कंसेप्ट बनता है। इलेक्ट्रोफाइल जो होता है, कई लोग तो उसको सोच के बैठ जाते हैं कि अगर पॉजिटिव चार्ज दिखा तो इलेक्ट्रोफाइल, गलत। अभी देखते हैं कैसे। देखो इलेक्ट्रोफाइल का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन और फाइल का मतलब होता है टू अट्रैक्ट अट्रैक्ट या टू लव, मतलब जो इलेक्ट्रॉन से प्रेम करे, जो स्नेह रखे इलेक्ट्रॉन से, वह इलेक्ट्रोफाइल। और इलेक्ट्रोफाइल अगर इलेक्ट्रॉन को स्नेह कर रहा है, प्रेम कर रहा है, तो वो कैसा होगा? उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है। इलेक्ट्रोफाइल का मतलब उसके पास खुद इलेक्ट्रॉन की क्या होती है? कमी। इसीलिए इलेक्ट्रोफाइल होने के लिए क्या है कि वो खुद कैसा होता है? इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट होता है खुद। अब जब इलेक्ट्रॉन की कमी इसके पास खुद रहेगी तभी वो वहां उससे प्रेम करेगा ना इलेक्ट्रॉन से, ताकि उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है तो वहां अटैक करेगा जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा, तो इसीलिए उस प्रेम तो खुद कैसा होता है? इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट। और अगर इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट है तो they must have vacant orbital, उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल तो जरूर होगा, तो वैकेंट ऑर्बिटल भी होगा। यही सफिशिएंट कंडीशन होता है इलेक्ट्रोफाइल्स का। इलेक्ट्रोफाइल होने के लिए ये सफिशिएंट कंडीशन है, ये ओरिजिनल कंडीशन यही है कि अगर इलेक्ट्रोफाइल तुम देखने जा रहे हो तो देखो क्या उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। अगर इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तो ऑब्वियसली उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल तो जरूर होगा ताकि वो इलेक्ट्रॉन को रखे। तो ये सफिशिएंट कंडीशन हो गया। अब ये कंडीशन अगर हुआ ऐसा तो इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा, वो इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा। पॉजिटिव चार्ज किसी, अ, मॉलिक्यूल में या किसी एटम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है तो वो इलेक्ट्रोफाइल है, ये हम बता नहीं सकते। अगर पॉजिटिव चार्ज है उसके वजह से इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट हो जाए या वैकेंट ऑर्बिटल दिख जाए तब वो इलेक्ट्रोफाइल होगा। तभी हम देखते हैं तो चार रूल पढ़ते हैं, कैसे जानेंगे इलेक्ट्रोफाइल को, इसको जानने के लिए हम लोग चार रूल पढ़ते हैं। हम्म, पहले रूल की यदि मैं बातें करूं कि, अ, सेकेंड पीरियड, सेकेंड पीरियड जो एलिमेंट होते हैं having less, uh, than eight electron, eight electron से अगर उसके पास कम हुए, सेकेंड पीरियड वाले एलिमेंट के पास अगर आठ से इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं तो वो इलेक्ट्रोफाइल होता है। पहला इस रूल के अकॉर्डिंग देखते हैं, जैसे बी एफ थ्री की मैं बात करूं तो ये सेकेंड पीरियड का है और इसके पास ये सेकेंड पीरियड का है तो एन की value two, total number of orbital कितने हैं इसके पास, एन का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर चार, और कितना बॉन्ड बना लिया, एक दो तीन, तो एक ऑर्बिटल इसके पास वैकेंट हो गया।
यानी कि इसके पास टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन है। तो सेकेंड पीरियड वाले एलिमेंट के पास अगर आठ से इलेक्ट्रॉन कम हुए तो इलेक्ट्रोफाइल हो गया। इसके पास एक वैकेंट ऑर्बिटल आ गया, क्यों? क्योंकि चार ऑर्बिटल टोटल होते हैं, तीन बॉन्ड बना लिया, एक वैकेंट हो गया, तो ये इलेक्ट्रोफाइल है। और दूसरा कैसे जाने? दूसरा यह है कि मान लो कोई सेंट्रल एटम अपने से ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाले एटम के साथ बॉन्ड बना ले, कंडीशन दे दें कि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी एक्स का कम है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाई से, मतलब वाई ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है, तो अगर कोई सेंट्रल एटम अपने से ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाले एटम के साथ पाई बॉन्ड बनाया होता है तो वह इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करता है। किसकी तरफ बिहेव करता है? इलेक्ट्रोफाइल की तरफ। जैसे एग्जांपल दें, यह, यह सेंट्रल एटम अपने से ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव वाले एटम के साथ पाई बॉन्ड बनाया है तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट होता है तो इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करता है। दूसरा कंडीशन ऐसे जानेंगे, चार कंडीशन होते हैं जिसके अकॉर्डिंग हम जान लेते हैं। थर्ड क्या है? थर्ड इसमें कैसा है कि भाई आ, तीसरा केस यह है due to loss of electron या लेस नंबर ऑफ बॉन्ड, या तो लॉस किया हो अपना इलेक्ट्रॉन या उसके पास लेस नंबर ऑफ बॉन्ड हो, जैसे कार्बोकेटायन। कार्बोकेटायन की बात करें तो टोटल चार बॉन्ड बनाता है, तीन बॉन्ड बना, सिक्स इलेक्ट्रॉन यानी वैकेंट ऑर्बिटल, तो इलेक्ट्रोफाइल। और अगर मैं बात करूं सिंग, सिंगलेट कार्बीन, जैसे यहाँ पे जो एग्जांपल दिया है डाइक्लोरोकार्बीन की बात करें तो अगर कार्बन क्या होता है, ये ऐसे बॉन्ड बनाया और ये इस तरीके से इलेक्ट्रॉन फिलअप होते हैं तो एक वैकेंट ऑर्बिटल आ जाता है, तो ये वैकेंट ऑर्बिटल है ये। तो यहाँ पे क्या है कि लेस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो जो कार्बीन होते हैं दो तरीके के होते हैं, सिंगलेट और ट्रिपलेट। जो सिंगलेट कार्बीन एक्चुअल में कभी दिया ना हो क्वेश्चंस में तो आप उसको हमेशा सिंगलेट कार्बीन ट्रीट करो, ये मान के चलो कोई सिंगलेट कार्बीन है और सिंगलेट कार्बीन में एक वैकेंट ऑर्बिटल होता है, इसी की वजह से ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करता है। अगर क्वेश्चंस में इंडिकेट नहीं किया है तो आप हमेशा सिंगलेट कार्बीन मानना, तो इलेक्ट्रोफाइल हो जाता है। और यहाँ पे अगर मैं फ्री रेडिकल की बात करूं तो ये वन इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट हो जाएगा। तो यही सब कंडीशन है। और चौथा यह है कि वैकेंट डी ऑर्बिटल मौजूद हो, जैसे पीसीएल फाइव में, पीसीएल थ्री में अगर बी वैकेंट डी ऑर्बिटल मौजूद होता है तो वह भी इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करता है। तो अब देखते हैं, इन सारे कंसेप्ट को देखा हमने, अब इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन को करना शुरू करें। देखो पहले की यदि मैं बात करूं तो ये नाइट्रोजन जो है अपने से ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाले एटम के साथ पाई बॉन्ड बनाया है, प्लस चार्ज, तो इसी की वजह से ये इलेक्ट्रोफाइल बिहेव करेगा। अपने से सेंट्रल एटम अपने से ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाले एलिमेंट के साथ पाई बॉन्ड बना लिया, अभी बताया हूँ रूल, वो हमेशा क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल। तो ये इलेक्ट्रोफाइल है। अब यहाँ पे कई लोग सोचते हैं कि जो एन एच फोर किसी मॉलिक्यूल के ऊपर प्लस चार्ज दिखे तो इलेक्ट्रोफाइल मान लेते हैं, गलत है। प्लस चार्ज की वजह से वैकेंट ऑर्बिटल आ जाए या इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाए, इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट हो जाए, तो वह होगा इलेक्ट्रोफाइल। आप डायरेक्ट यह नहीं बता सकते दिए गए मॉलिक्यूल में कि प्लस चार्ज है तो इलेक्ट्रोफाइल होगा ही होगा, ये गलत तरीका है। कैसे जाने तब प्लस चार्ज तो है, होना चाहिए इलेक्ट्रोफाइल, कई लोग के अनुसार जो मानते हैं ऐसा, लेकिन ये है नहीं। आओ देखते हैं काहे नहीं है। नाइट्रोजन है आपका सेकेंड पीरियड का, सेकेंड पीरियड का है ये। टोटल नंबर ऑफ इसके पास ऑर्बिटल कितने हैं, एन का स्क्वायर से निकाल लो तो पीरियड का स्क्वायर चार। अभी बॉन्ड कितना, बैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास कितना, न्यूट्रल नाइट्रोजन के पास जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं पांच, एक प्लस चार्ज आ गया तो अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया चार, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया। तो अभी जो है कि चार बॉन्ड बना भी लिया, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन था हुआ इसके पास, और ये चार बॉन्ड बना भी लिया। अभी जब चार बॉन्ड बना लिया तो टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल इसके पास चार थे, एक बॉन्ड में एक ऑर्बिटल यूज होता है क्योंकि एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम रह सकते हैं, तो एक ऑर्बिटल यहाँ यूज हो जाएगा, एक ऑर्बिटल ऐसे यूज हो जाएगा, एक यहाँ और एक हो यहाँ। तो वैकेंट ऑर्बिटल कितना हुआ इसके पास, चार थे, चारों ने चारों यूज हो गए बॉन्ड बनाने में, तो जीरो, वैकेंट ऑर्बिटल जीरो। और इलेक्ट्रोफाइल के लिए वैकेंट ऑर्बिटल का होना जरूरी है, नेसेसरी है, तभी इलेक्ट्रोफाइल हम बोलेंगे, नहीं तो नहीं बोलेंगे। तो यहाँ पे वैकेंट ऑर्बिटल जीरो, तो अब देख लो क्या इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो इस इसके पास टोटल आठ इलेक्ट्रॉन भी है, आठ से कम होता सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है, आठ से कम होता तो यह इलेक्ट्रोफाइल होता, लेकिन आठ तो है, मस्त ये है आठ, ठीक। तो ना तो इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है और न ही इसके पास आठ से इलेक्ट्रॉन कम है, सेकेंड पीरियड का है, और सेकेंड पीरियड वाले एलिमेंट के पास अगर आठ से इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं तो इलेक्ट्रोफाइल होता है, बट यहाँ कोई भी ऐसा कंडीशन नहीं है, तो आप इसको आप बोल सकते हो यह इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, इसको आप न्यूट्रल स्पीसीज की तरह बोलो, यह न्यूट्रल है, लोन पेयर भी इसके पास नहीं है, तो जब लोन पेयर है भी नहीं तो न्यूक्लियोफाइल भी तो नहीं होगा ये, तो न्यूट्रल स्पीसीज की तरह बिहेव करता है। तो बहुत गजब का कंसेप्ट है, यहाँ से कंसेप्ट बना लो अपने माइंड में का कि पॉजिटिव चार्ज आ जाए तो उसका मतलब ये नहीं कि इलेक्ट्रोफाइल। देखो क्या पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रॉन की कमी है, अगर सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है तो क्या आठ से इलेक्ट्रॉन कम है, अगर है तो है, और अगर उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल या तो वैकेंट ऑर्बिटल हो वो भी नहीं, अगर ऐसा नहीं है तो इलेक्ट्रोफाइल नहीं होगा। तो दिए गए पूछ रहा है नाट, तो यही होगा दूसरा वाला नाट, इनके बारे में पता कर लो ये काहे हैं।
ये इसलिए है क्योंकि सी एच थ्री ई नाइट्रोजन दो लोन पेयर दिख रहा है। ठीक, सेकेंड पीरियड का अभी बताया हूं, नाइट्रोजन सेकेंड पीरियड का element, total number of orbital कितने हैं? चार। बॉन्ड कितना बनाया? एक। चार हैं, एक बॉन्ड बनाया, चार हैं एक बॉन्ड, तो एक और तीन बच गए। और लोन पेयर भी कहाँ रहेंगे? ऑर्बिटल में ही रहते हैं, तो लोन पेयर रखने में भी ऑर्बिटल यूज हो गए। तो टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल चार थे, चार में एक बॉन्ड बना लिया और दो लोन पेयर को रखने में यूज हो गया। इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल कितना हुआ? चार थे टोटल और तीन यूज हो गए, यानी कि एक वैकेंट ऑर्बिटल तो है ना इसके पास, तो वैकेंट ऑर्बिटल अगर आ जाएगा इसके पास तो वह इलेक्ट्रोफाइल हो जाएगा। Nitrogen total number of orbital चार और एक बॉन्ड बनाने में ऑर्बिटल यूज हो गया और दो लोन पेयर, क्योंकि लोन पेयर को भी तो रखना होता है, तो लोन पेयर कहाँ होते हैं? वो भी ऑर्बिटल में ही रखे जाते हैं। अगर वो लोकलाइज्ड कंडीशन में होते हैं तो ऑर्बिटल में ही रहते हैं। तो इसके पास टोटल चार ऑर्बिटल थे और चार में एक बॉन्ड बना लिया और दो लोन पेयर को रखने में इसका यूज हो गया ऑर्बिटल, तो बचा एक। और वैकेंट ऑर्बिटल आ गया, इसका मतलब ये इलेक्ट्रोफाइल है, तो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोफाइल है। अभी बताया हूं कार्बिन, सिंगलेट कार्बिन तो इलेक्ट्रोफाइल होता ही होता है। तो सभी इलेक्ट्रोफाइल हैं, बस इनको छोड़ के सेकेंड आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में आते हैं। Like simple alkyl carbanion, allyl carbanion जो होते हैं वो पिरामिडल होते हैं। देखते हैं भाई, स्टेटमेंट पहला देखे हैं, सिंपल कहा जा रहा है, तो C H three C H two, मान लीजिए सी एच टू, इसके पास कार्बेनायन ये। अब अगर इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो आप, इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालो तो नंबर ऑफ हाइब्रिड ऑर्बिटल बराबर सिग्मा बॉन्ड कितना, तीन सिग्मा बॉन्ड, एक इससे और दो हाइड्रोजन। लोन पेयर कितना रखा है, एक। क्यों? क्योंकि कोई कॉन्जुगेशन है नहीं, यह लोकलाइज्ड कंडीशन में है। तो ये जब लोकलाइज्ड कंडीशन में होता है तो हम इसको काउंट करते हैं हाइब्रिड ऑर्बिटल में। तो total number of hybrid orbital कितना आ गया, चार। और जब चार आता है तो sp3, लेकिन sp3 अगर आया तो होना चाहिए इसका ज्योमेट्री, तो इसका ज्योमेट्री तो है टेट्राहेड्रल, लेकिन अगर शेप की बातें कही जाए तो इसका पिरामिडल हो जाएगा क्योंकि एक लोन पेयर प्रेजेंट है। क्योंकि ज्योमेट्री में जब बिखराव आ जाता है, ज्योमेट्री में जब डेविएशंस आ जाती है, तो वह ज्योमेट्री शेप कहलाता है। किसके वजह से? लोन पेयर की वजह से बिखराव आता है, या तो सेंट्रल एटम हेट्रो अलग अलग एटम के साथ बॉन्ड बनाता है या मल्टीपल बॉन्ड बनाता है तब आता है। तो यहाँ पे अगर लोन पेयर ना होता, total number of hybrid orbital चार आता, लोन पेयर ना होता, लोन पेयर ज़ीरो होता, तो इसका जो ज्योमेट्री था टेट्राहेड्रल वही शेप कहलाता। लेकिन यहाँ पे एक लोन पेयर की वजह से अब इसका जो ज्योमेट्री है वो तो रहेगा टेट्राहेड्रल, लेकिन अब ये शेप कहलाएगा। अब शेप क्या हो जाएगा, पिरामिडल, लोन पेयर रिपेल करेगा तो पिरामिडल बनता है। अब इसमें देख लो, ये तो एल्काइल कार्बेनाइन की बात कहें, अब एलाइल में आ जाओ आप। तो ये जो एलाइल वाला है, अभी जस्ट हम लोगों ने देखा ये एलाइल पोजीशन पे कार्बेनाइन लगा हुआ है, ऐसे लगा है। तो देख लो आप टोटल नंबर, अब ये लोन पेयर जो है इसका, ये लोकलाइज्ड कंडीशन में नहीं है, अब ये डी लोकलाइज करेगा, ये डी लोकलाइज करेगा इसके साथ, ठीक। अब जब डी लोकलाइज करेगा, इसको काउंट नहीं करेंगे हाइब्रिड ऑर्बिटल में, तो कितना हो जाएगा, तीन sigma one zero lone pair, तो क्या आ जाएगा एस पी टू, ये प्लेनर हो जाएगा, प्लेनर। अभी हम लोगों ने देखा, अभी एस पी टू आएगा तो प्लेनर, और जब प्लेनर हो जाएगा तो स्टेटमेंट गलत। कहा रहा है कि जैसे ई का एल्काइल कार्बेनाइन होते हैं का वैसे इनका भी पिरामिडल होता है, शेप गलत होता है। ये इनका तो पिरामिडल होता है लेकिन इनका प्लेनर, तो पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया। अब all the carbon atoms, all the carbon atoms allyl carbanion में बातें कही जा रही है, एलाइल कार्बेनाइन में ऑल द कार्बन एटम, इसके विषय में, इसके विषय में, इसके विषय में पूछा जा रहा है क्या सभी के सभी sp2 हैं, तो बिल्कुल सही है। इनका अभी निकाला sp2, अब इनका भी आप निकालोगे तो यहाँ पे एक सिग्मा इधर से, एक सिग्मा इधर से, और एक सिग्मा हाइड्रोजन के साथ, इसका भी sp2, तो इसमें सभी के सभी sp2 आएँगे, sp2 सभी के सभी sp2। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट तो सही है। तो इसके अकॉर्डिंग देखें तो स्टेटमेंट फर्स्ट गलत, सेकेंड सही, तो थर्ड आंसर। आगे देखें, which out of the following series contain only nucleophile. वाह गजब का सवाल है भाई, न्यूक्लियोफाइल के बारे में पूछा जा रहा है आपसे। अभी इलेक्ट्रोफाइल के बारे में इनके भाई के बारे में पूछा गया था, ये इनके भाई इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल, ये एसन रिएक्शन के गजब के शानदार कंसेप्ट है। बिना इसके विषय में जाने न्यूक्लियोफाइल के बारे में हम एसन रिएक्शन को कभी कर ही नहीं सकते। तो जाने कैसे, देखो न्यूक्लियोफाइल का मतलब क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल का मतलब यानी न्यूक्लियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, ठीक, और न्यूक्लियस का मतलब जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो, और जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है वह इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट होता है, मतलब। और हमको पता है फाइल का मतलब टू अट्रैक्ट या टू लव। मतलब क्या निकला यहाँ से, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी होती है या जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की गरीबी हो, उससे यह प्रेम करता है। कौन? न्यूक्लियोफाइल। न्यूक्लियोफाइल खुद एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, वहाँ अटैक करेगा जहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी हो, जहाँ इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट हो, जहाँ गरीब हो, जहाँ गरीब हो, जहाँ कमी हो, तो उसे प्रेम करते हैं। किससे? इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट सेंटर से। जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी उसे प्रेम करता है। तो अब न्यूक्लियोफाइल तो जान गए भाई, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, वहाँ जाएगा अटैक करने जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी हो, या इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट सेंटर को अपने पास लेना चाहता है, उसे स्नेह करना चाहता है। ठीक, अभी जानिए कैसे जाने कि कौन न्यूक्लियोफाइल है, कैसे जाने? तो देखो न्यूक्लियोफाइल होने के लिए न्यूक्लियोफाइल वही होगा जिसके पास इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल वही होगा, ये न्यूक्लियोफाइल वही होगा जिसके पास इलेक्ट्रॉन रिच हो, जिसके पास इलेक्ट्रॉन रिच हो, इलेक्ट्रॉन की संग, इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो। ठीक, अब कैसा इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन कैसा होना चाहिए? इलेक्ट्रॉन तो हो, पहला कंडीशन न्यूक्लियोफाइल के लिए पहला कंडीशन तो यही कि उसके पास इलेक्ट्रॉन रिच होना चाहिए, वह इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज हो, पहला कंडीशन। लेकिन अगर है तो क्या वो देगा? तो पता करो, देने के लिए क्या करो, इलेक्ट्रॉन तो रहे पहला कंडीशन, न्यूक्लियोफाइल होने के लिए इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होना है, लेकिन जब अगर इलेक्ट्रॉन कैसा होना चाहिए तो एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। इलेक्-, इलेक्ट्रॉन तो हो लेकिन एनर्जेटिक हो, एनर्जेटिक का मतलब रिएक्टिविटी उसकी बहुत ज्यादा हो, बहुत ज्यादा रिएक्टिव हो, उसकी रिएक्टिविटी अगर ज्यादा रहेगी तो हम उसको न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे। तो अब कौन ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं जो एनर्जेटिक होती है, जिसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होती है, ऐसे कौन से इलेक्ट्रॉन होते हैं? हमको पता है कि ऐसे दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो एनर्जेटिक वाले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं हमारे, एनर्जेटिक वाले, वो टू टाइप्स के दिखते हैं हमको, या तो वह लोन पेयर होगा या तो वह पाई होगा, पाई इलेक्ट्रॉन, लोन पेयर या तो पाई इलेक्ट्रॉन। क्यों इनको क्यों एनर्जेटिक कहा गया भाई? क्योंकि लोन पेयर होता है non bonded valence electron, bond बनाया ही नहीं, बहुत ज्यादा गजब का तगड़ा अनस्टेबल है वो, उसकी एनर्जी बहुत ही ज्यादा है, तो जब बहुत ही ज्यादा है तो उसकी रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा है, तो इसीलिए लोन पेयर एनर्जेटिक के रूप में मिलता है। पाई बॉन्ड यानी पाई जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं पाई, वो क्या होते हैं, पाई बॉन्ड बनता तो है लेकिन वीक बनता है, अभी उसके पास ताकत है कि वह स्ट्रांग बनाए, स्ट्रांग बॉन्ड बनाए, तब जाके स्टेबल होगा। तो वीक बॉन्ड की वजह से ये भी पाई इलेक्ट्रॉन भी क्या होते हैं, पाई बॉन्ड में पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, और पाई बॉन्ड अगर वीक है तो पाई इलेक्ट्रॉन अभी अनस्टेबल हैं, अपने आप को स्टेबलाइज करना चाह रहे हैं, उनकी रिएक्टिविटी अभी है। तो एनर्जेटिक कंडीशन क्या सीखे, किसे न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे? पहला कंडीशन इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होना चाहिए। अब इलेक्ट्रॉन कैसा होना चाहिए उसके पास, तो एनर्जेटिक या रिएक्टिविटी जिसकी ज़्यादा हो। अब कौन कौन से ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं जो एनर्जेटिक होते हैं, जिसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा होती है? तो दो ही टाइप्स के हो सकते हैं, लोन पेयर, पाई इलेक्ट्रॉन। इनके अलावा न्यूक्लियोफाइल हमको देखना नहीं है। जिसके पास ऐसा कंडीशन हो, लोन पेयर रखा हो या तो पाई इलेक्ट्रॉन रखा हो, रिएक्टिव, स्टेबलाइज नहीं, लोकलाइज्ड कंडीशन में, डीलोकलाइज कर जाएगा लोन पेयर तो स्टेबल हो जाएगा, तो रिएक्टिव उसकी नहीं होगी, वो मतलब एक तरीके से स्टेबलाइज हो गया, रिएक्टिविटी घट गई। उसी प्रकार पाई। तो इसी के केस पे हम लोग बनाते हैं केस नंबर वन का लोन पेयर के लिए। तो देखो लोन पेयर की यदि मैं बातें करूं, जैसे कि एन एच थ्री इसके पास लोन पेयर है तो ये आपका न्यूक्लियोफाइल हो जाएगा। वाटर यानी H two O lone pair है इसके पास और लोकलाइज्ड कंडीशन में है तो रिएक्टिविटी ज़्यादा इसकी होगी। तीसरा अगर मैं एग्जांपल ले लूं अल्कोहल आर ओ एच, तो इसके पास भी लोन पेयर है और वो लोकलाइज्ड कंडीशन में यानी वो रिएक्टिव हो, वो रिएक्टिव है तो न्यूक्लियोफाइल होगा। और जैसे मैं इसकी बात करूं तो क्या यह लोन आ, उसकी तरह बिहेव करेगा न्यूक्लियोफाइल की तरह? मान लो इसकी बात किया तो देख के बताओ, मैंने पूछा आपसे, आप बताओ, बता रहे हो, बिल्कुल सही आपने बताया। क्या कि इसके पास लोन पेयर है, लोन पेयर है, लेकिन यह लोन पेयर तो है लेकिन यह लोकलाइज्ड कंडीशन में है, मतलब ये लोकलाइज्ड है तो ये रिएक्टिव होगा और रिएक्टिव होगा तो वो न्यूक्लियोफाइल होगा। क्यों? क्योंकि पाई बॉन्ड के थ्रू ही कॉन्जुगेशन होगा। Delocalization by the formation of pi bond, pi bond ही सिर्फ कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यहाँ पे लोन पेयर लोकलाइज्ड कंडीशन में है और लोकलाइज्ड कंडीशन में तो रिएक्टिव है, एनर्जेटिक है, और वही लोन पेयर जो स्पीसीज जो लोन पेयर भी रखे एनर्जेटिक हो तो न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है। क्योंकि हम लोग पाई बॉन्ड को ज़्यादा प्रियोरिटी देते हैं डीलोकलाइजेशन के लिए। तो लोन पेयर पाई बॉन्ड इसके पास है तो लोन पेयर लोकलाइज्ड कंडीशन में ये डीलोकलाइजेशन करने लगेगा। तो एक्चुअल में देखो ये न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल कहलाएंगे, कोई चार्ज नहीं दिख रहे हैं, ना तो पॉजिटिव ना तो निगेटिव, तो ये न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल है। कुछ और भी न्यूक्लियोफाइल होते हैं जो चार्ज्ड होते हैं, जैसे चार्ज में देखो ओ एच माइनस, ठीक, या एक्स माइनस, इस तरीके से, तो ये सब भी होते हैं। और कुछ बहुत ही कम संख्या में पॉजिटिव पाए जाते हैं, जैसे एनओ प्लस की बात करें, कुछ और भी पाए जाते हैं। तो इसे पता चला कि जो न्यूक्लियोफाइल होते हैं वह पॉजिटिव, निगेटिव, न्यूट्रल तीनों होते हैं, लेकिन ज़्यादा भारी संख्या में न्यूट्रल पाए जाते हैं, फिर निगेटिव वाले कम संख्या में पाए जाते हैं पॉजिटिव। तो इस कंसेप्ट से आप देखो, यह था पूरा न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल के बारे में कैसे पहचाने। इससे शानदार कंसेप्ट कहीं मिला ही नहीं सकता, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल को जानने के लिए यही है। ठीक, एनर्जेटिक लोन पेयर रखा हुआ आपको, तो ये लोन पेयर पाई लगता है। तो इसके अकॉर्डिंग देखो, तो यहाँ पे देखो ये पानी, ठीक, ये एच टू ओ ये न्यूक्लियोफाइल है क्योंकि लोकलाइज्ड कंडीशन में यहाँ पे कोई लोन पेयर सल्फर के पास नहीं है, और जब सल्फर के पास कोई लोन पेयर है ये नहीं है तो काहे का न्यूक्लियोफाइल होगा? कंडीशन यही था कि लोन पेयर होना चाहिए, तो ये न्यूक्लियोफाइल नहीं है। यहाँ पे ये भी ऑक्सीजन के पास लोन पेयर नहीं है, ऑक्टेट कंप्लीट है, कोई लोन पेयर है ये नहीं है बॉन्ड बनाने पे। देखो तो ये भी क्या हो जाएगा आपका न्यूक्लियोफाइल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि प्लस चार्ज, आ, छः होता है, पाँच हो गया प्लस चार्ज आने की वजह से, और तीन बॉन्ड बना लिए, आठ हो गया, कोई लोन पेयर है ही नहीं है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो ये भी नहीं है। दूसरा वाला हम देखो एन एच थ्री बिल्कुल लोन पेयर, इसके पास भी लोन पेयर, यहाँ भी, तो यही वाला आंसर हो जाएगा। अब यहाँ तीसरे वाले में देखें तो है, ये है, बट यहाँ पे ये इलेक्ट्रोफाइल हो गया, इलेक्ट्रोफाइल। हाँ, अब यहाँ पे लुईस एसिड होता है तो इलेक्ट्रोफाइल की तरफ, ये इलेक्ट्रो, न्यूक्लियोफाइल, ये न्यूक्लियोफाइल नहीं, ये न्यूक्लियोफाइल तो है, लेकिन आपसे पूछ रहा था कौन सा कंटेंट वनली न्यूक्लियोफाइल कंटेंट किया है, तो सेकेंड वाला आंसर। अगले क्वेश्चन की बात करें तो ये कंसेप्ट था, which of the following is least stable carbocation. Carbocation हमने कहा जब कभी आपको पूछा जाए कि कौन काहे अनस्टेबल है, सबसे पहले कारण पता करो। तो कार्बोकेटायन काहे अनस्टेबल होता है? क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की इलेक्-, टू इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट एटम होता है, इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो कोई अगर इसको, कोई अगर इसको इलेक्ट्रॉन कैसे दे दे, बढ़ाने वाले इलेक्ट्रॉन देने वाले इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ाएँगे, तो इसीलिए स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है पॉजिटिव इफेक्ट के, क्योंकि बढ़ाते हैं, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है माइनस इफेक्ट के। माइनस इफेक्ट या पॉजिटिव इफेक्ट में सभी आएँगे, inductive plus I plus H plus M, minus में भी सिमिलरली। तो ये होता है कंडीशन। पूछा जा रहा है कौन सा लीस्ट स्टेबल है, इनमें, इनमें बात करें तो बेंजीन पे देखो ग्रुप लगे हुए हैं, तो ध्यान देखना ये जो ग्रुप होता है यहाँ पे, यहाँ पे, अ, माइनस आई भी लगा रहा है, ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है तो खींचेगा, माइनस आई लगा रहा है, और लोन पेयर की वजह से यह प्लस एम भी लगा रहा है, प्लस एम, आप इसको प्लस आर भी बोल सकते हो, ठीक, प्लस एम भी लगा रहा है। लेकिन हमको पता है अगर ऐसा केस होता है ताकतवर कौन होता है, प्लस एम ज्यादा होता है माइनस आई से, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो बढ़ाएगा, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा। इसमें बात करें तो यहाँ पे, और हमको पता है रेजोनेंस या मेसोमेरिक इफेक्ट बोल दो, वो सिर्फ आर्थो और पैरा पे होता है, हर जगह एप्लीकेबल नहीं होता। तो मेटा पे यहाँ पे सिर्फ माइनस आई इफेक्ट लगेगा, यहाँ पे कोई एम इफेक्ट नहीं लगेगा, प्लस एम इफेक्ट, क्योंकि मेटा पोजीशन है, भले से इसके पास लोन पेयर है। तो आई इफेक्ट, आई इफेक्ट क्या करता है, घटाता है, और यहाँ पे यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे ये भी माइनस आई इफेक्ट लगाया और ये प्लस एम भी लगा रहा है, लेकिन बात हम प्लस एम की बात मानेंगे तो ये बढ़ा रहा है, मतलब ओवरऑल बढ़ाएगा, ये ओवरऑल बढ़ा रहा है, ये ओवरऑल बढ़ा रहा है। अब ये तो मान लो ठीक है, लेकिन ये जो माइनस आई इफेक्ट वाला है तो बिल्कुल घटा रहा है, तो लेस स्टेबल पूछ रहा है, तो आपका थर्ड आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, न्यूक्लियोफिलिसिटी। न्यूक्लियोफिलिसिटी का मतलब न्यूक्लियोफाइल की ताकत, कौन स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल है उसी को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिसिटी। कितना शानदार तरीके से अपना lone pair of electron donate कर रहा है, कितने रेट के साथ, उसी को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिसिटी या न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर बोलते हैं उसको। तो न्यूक्लियोफिलिसिटी जो होती है हमारी, वो डिपेंड करता है कि rate of attack of nucleophile. Nucleophilicity जो होती है हमारी, न्यूक्लियोफिलिसिटी या आप इसको बोल दो न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर, यह कब ज्यादा होगा, जितना तगड़ा, जितना तेजी के साथ वह न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, जितना तगड़ा वह उतना उसका न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा होता है। तो न्यूक्लियोफिलिसिटी कब ज्यादा होगा, जो देने की टेंडेंसी ज्यादा रखता हो, जिसका रेट ज्यादा हो, क्योंकि हम रेट की इसमें बातें करते हैं, जितना ज्यादा उसका रेट होगा, देने की टेंडेंसी जितना ज्यादा होगा, उसका उतना ही न्यूक्लियोफिलिसिटी होगा या उसका न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर उतना ही ज्यादा होता है। तो उसी को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर। तो हमको पता है, जब कभी आपको देखना हो कि न्यूक्लियोफिलिसिटी किसका ज्यादा होता है, इसमें भी रूल होते हैं, कैसे जानते हैं हम लोग। तो एक होता है न्यूक्लियोफिलिक एटम। न्यूक्लियोफिलिक एटम को आप ध्यान से देखो, वो किस पीरियड का है और किस ग्रुप का है, पहले ये ध्यान से देखो। और न्यूक्लियोफिलिक एटम किसे कहते हैं, जिसने अपना इलेक्ट्रॉन, जो एटम अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, उसी एटम को हम लोग न्यूक्लियोफिलिक एटम बोलते हैं। यहाँ पे कौन डोनेट कर रहा है, एफ, तो इसको न्यूक्लियोफिलिक एटम बोलेंगे। ऑक्सीजन, तो जो एटम अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है वह न्यूक्लियोफिलिक एटम कहलाता है। और आप न्यूक्लियोफिलिक एटम को बारीकी से देखो कि वो पीरियड से लाइक कर रहा है सभी सभी की ग्रुप से, तो हम आप तुमको कंसेप्ट बताते हैं क्या, कि जब हम ऊपर से नीचे आते हैं, डाउन द ग्रुप आते हैं, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ती है। लेकिन जब हम लोग लेफ्ट से राइट जाते हैं, जब ऊपर से नीचे आते हैं तो न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ती है, लेकिन जब हम लोग लेफ्ट से राइट जाते हैं तो न्यूक्लियोफिलिसिटी घटती है। आप यह बोल दो कि राइट से जब लेफ्ट आते हैं तो बढ़ती है, ये भी बोल सकते हो, इंक्रीज करती है। तो देखो ध्यान से, तो कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन में देख लो। तो अगर कार्बन की यदि मैं बातें करूं तो C H three N H two minus और ये फिर एफ माइनस। तो ये सब न्यूक्लियोफिलिक एटम को ध्यान से देखो, जो, अ, अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है उसे न्यूक्लियोफिलिक एटम बोलेंगे। तो यहाँ ई एफ है, यहाँ ऑक्सीजन, यहाँ नाइट्रोजन और यहाँ पे कार्बन, तो सभी के सभी पीरियड वाले हैं। और अगर हम इधर से इधर जाएँगे तो हमारा न्यूक्लियोफिलिसिटी घटेगा, क्योंकि लेफ्ट से राइट जाने पे घटती है न्यूक्लियोफिलिसिटी। तो क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा कौन आपके हो जाएँगे, सबसे घटती है तो सबसे ज्यादा ये, देन ये, देन ये, इसके अकॉर्डिंग देखिए तो हमारा थर्ड आंसर हो जाएगा, थर्ड वाला आंसर हो जाएगा। ठीक, अगले क्वेश्चन की बात करें, which of the following compound will not show resonance. Actual में देखो रेजोनेंस का एक कंडीशन है, गजब का कंडीशन होता है ये, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रा करने का कंडीशन है क्या, कि कोई भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें सेकेंड पीरियड वाले एलिमेंट का उसके पास जो इलेक्ट्रॉन हो वो आठ से ज्यादा हो जाए। अगर ऐसा कभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में दिखे कि सेकेंड पीरियड वाले एलिमेंट के पास आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं तो वह गलत है, वह रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर गलत है, वह रेजोनेंस में पार्टिसिपेट ही नहीं करेगा। यहाँ पे ध्यान से देखो तो यहाँ पे, अ, रेजोनेंस यहाँ पे पॉसिबल है, टूटेगा मान लो तो यहाँ पे टूटा तो निगेटिव पॉजिटिव लेके अपना रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएँगे, इस तरीके से बनेगा, बना देते हैं। तो यहाँ पे positive double bond C S two, तो यहाँ कार्बन के पास आठ इलेक्ट्रॉन है, दो यहाँ से बॉन्ड बनाया, दो हाइड्रोजन से, टोटल आठ इलेक्ट्रॉन इसके पास है, ये डबल बॉन्डेड है, डबल बॉन्डेड है, तो आठ इलेक्ट्रॉन है। ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है क्योंकि सेकंड पीरियड वाले एलिमेंट के पास जैसे ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ किए तो आठ इलेक्ट्रॉन है, आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं पाए गए। तो यहाँ पर भी देखो वैकेंट ऑर्बिटल, तो ये क्या हो जाएगा, टूट के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर शो करेंगे, एक तरीके से करेंगे सर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर शो, तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर शो कराइए। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, तो जैसे ही इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रा करो आप, तो देखो ये तोड़ेगा यहाँ माइनस, यहाँ पे प्लस, तो क्या बनेगा, ये बॉन्ड मिलके क्या हो जाएगा डबल, और यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, एक यहाँ हाइड्रोजन दिखेगा, और यहाँ पे बनाओ आप प्लस चार्ज एक तरीके से, तो ये, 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 इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जैसे ही बना रहे हैं तो ये जो नाइट्रोजनवा है इसके पास दस इलेक्ट्रॉन पाए गए। और अभी हमने बताया कि कोई भी एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसा पॉसिबल है ही नहीं जिसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने के दौरान उसके पास आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो। किसके पास, सेकेंड पीरियड एलिमेंट के पास, boron, carbon, oxygen, nitrogen, fluorine. ऐसे केस में अगर दस, आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन पाए गए तो वह रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं होता है। तो आप बड़े ध्यान से देखना क्या कि कभी भी अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करो तो ध्यान से ये भी देखना कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, कोई भी ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो ऐसा नहीं है जिसके पास सेकेंड पीरियड वाले एलिमेंट के पास आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है। अगर ऐसा होगा तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं है। तो इसके अकॉर्डिंग देखेंगे हमारा तो थर्ड हो जाएगा।
सो, जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन आपको बताए गए काफ़ी अच्छा था। रिएक्शन मैकेनिज्म एक बहुत ही शानदार है, बड़ा मजा आता है। तो आप इसको क्या करो, सब, सभी के सभी कंसेप्ट को नोट करो, इसको तन्मयता के साथ सीखो और आने वाले पेपर में इसका यूज करो, ठीक। So thank you so much.
Hello बच्चों, न्यू लाइट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, मैं विक्रम चक्रवर्ती आज आपके समक्ष लेकर के हाजिर हुआ हूं 10 KA DUM का सेशन, जो कि आज हमारा पेपर है all India NEET topic test T eleven, जो कि कल हमारी इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन ऑफलाइन मोड दोनों में कनेक्ट हुआ था। पेपर काफ़ी अच्छा था, आप सभी ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, इसके आप सभी को विशेष धन्यवाद। और सबसे पहले अपने सीनियर साथी डॉक्टर शैलेंद्र मिश्रा, मनीष सर और संगम पांडे सर को पेपर का बेहतरीन एक्सप्लेनेशन करने के लिए उनको भी और विशेष धन्यवाद। बहुत सारे सवाल उन्होंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं, आप सब्जेक्ट को सीख सकते थे उनके एक्सप्लेनेशन से। तो उन, उन सभी टीचर्स को, डॉक्टर शैलेंद्र सर, मनीष सर और संगम पांडे सर को heartiest congratulation for the good paper explanation. तो आज का हमारा पेपर है all India NEET topic test T eleven. सबसे पहले हमारे डायरेक्टर सर का मिशन, शिक्षा का अधिकार सभी को, पढ़ने का अधिकार सभी को। इसके बाद हमारा लोगो 10 KA DUM, जो कि आज का पेपर नीट टी इलेवन है। और उसके बाद <clears throat> हमारे सामने पहला सवाल है, during seed germination its stored food is mobilised by. बहुत से बच्चे इसे न्यूट्रिएंट का मोबिलाइजेशन समझ लिए। पहली बात मैं क्या बता रहा हूं, बहुत से बच्चे इसको न्यूट्रिएंट का, आप देखिए क्वेश्चन है क्या, आपको पता है कि एक सीड है, सीड मैं क्या बता रहा हूं, सीड। अब ये सीड जो होता है इसमें स्टोर्ड फूड होता है, ठीक है, stored food, stored food carbohydrate के फॉर्म में होता है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। और जब सीड जर्मिनेशन का समय आता है तो ये सिंपल शुगर में कन्वर्ट हो जाता है, सिंपल शुगर में, ठीक। तो ये कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट सिंपल शुगर में कन्वर्ट हो जाता है with the help of alpha amylase, ये एंजाइम है, ठीक है, और ये सिंथेसाइज होता है एलेरॉन लेयर में, ठीक, ये सीड के एलेरॉन लेयर में ये एंजाइम सिंथेसाइज होता है अल्फा एमाइलेज, ठीक है, और ये कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है, इसकी सिंथेसिस को प्रमोट करता है जिब्रेलिन, ठीक, जिब्रेलिन इस एंजाइम की सिंथेसिस को प्रमोट करता है और ये एंजाइम सीड जर्मिनेशन के समय कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है और ये कन्वर्जन ही कहलाता है स्टोर्ड फूड का मोबिलाइजेशन, ठीक है, ये मोबिलाइजेशन ऑफ स्टोर्ड फूड है, जो कि आपकी क्वेश्चन की लाइन है। स्टोर्ड फूड का मोबिलाइजेशन सिंपल शुगर में यही है और ये काम करता है जिबरेलिन इनडायरेक्टली। अब ऐसा होता ही क्यों है? सीड जर्मिनेशन जो होता है एक ग्रोथ प्रोसेस है, ठीक, और ग्रोथ के समय एनर्जी चाहिए और एनर्जी के लिए रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट चाहिए, तो सिंपल शुगर बेस्ट सोर्स होता है एनर्जी, एनर्जी के लिए रेस्पिरेशन में। इसलिए सीड जर्मिनेशन के समय इसका कन्वर्ट होना बहुत जरूरी है, नहीं तो पौधे की, अ, सीड को जर्मिनेट करके एक बड़े पेड़ बनाने की जो एनर्जी की रिक्वायर्ड होती है वो नहीं मिल पाएगी। तो इसी को बोलते हैं स्टोर्ड फूड का मोबिलाइजेशन, ठीक है। तो इसका आंसर है थर्ड। न्यूट्रिएंट का मोबिलाइजेशन अलग चीज है और ये एक अलग चीज है। तो जिबरेलिन इसकी सिंथेसिस को प्रमोट करता है, ये इस रिएक्शन को प्रमोट करता है। तो ये बाई लिखा है, ठीक है, तो ये इनडायरेक्टली इस पर काम कर रहा है, ये अल्फा एमाइलेज एंजाइम है। और ये आपका 2013 पीवाईक्यू है नीट का, ये आपको पता होना चाहिए। यही क्वेश्चन सेम टू सेम। और दो हज़ार आई गेस दस के पहले भी ये सवाल अल्फा एमाइलेज के नाम से पूछा गया है, ठीक। तो ये पीवाईक्यू था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब लिखा है स्प्रिंगिफिकेशन कैन नॉट बी, स्प्रिंगिफिकेशन ही वर्नलाइजेशन है, पहली बात, ठीक। स्प्रिंगिफिकेशन ही वर्नलाइजेशन है। आपकी बुक में जो दिया हुआ है वीट, वीट की यहां पर दो वैरायटी का जिक्र किया उन्होंने, एक होता है विंटर, ठीक, विंटर वैरायटी, और एक स्प्रिंग वैरायटी, ठीक है। विंटर वैरायटी और स्प्रिंग वैरायटी, इस दो वैरायटी का जिक्र आपका वीट में किया गया। इन्होंने ये बताया कि इसको आटम में, आटम दैट इज अक्टूबर और नवंबर में इसको हम प्लांटिंग करते थे और ये काफी समय तक एग्रीकल्चर फील्ड में पड़ी रहती थी। स्प्रिंग सीजन आने पर, ठीक, स्प्रिंग सीजन आने पर फ्लावरिंग होती थी, फ्लावरिंग, और इसको आप मिड समर में हार्वेस्ट करते थे। मिड समर, मिड समर में हम क्या करते थे, हार्वेस्ट। एक तो ये इसका स्प्रिंग वैरायटी को हम स्प्रिंग सीजन में प्लांटिंग करते थे, स्प्रिंग सीजन में प्लांटिंग भी होती थी और उसके बाद फ्लावरिंग होने के बाद भी इसे भी हम मिड समर में, मिड समर में हार्वेस्ट करते थे। तो ध्यान से देखिए, इसे आपने चार महीने पहले खेत में प्लांटिंग किया और फिर भी इसने स्प्रिंग वैरायटी के साथ ही मिड समर में अपनी फसल को दिया। तो चार महीने ये जो खेत में पड़ा रहा ये विंटर वैरायटी, तो ये इसका वेजिटेटिव फेज था। तो अब इस समस्या को ओवरकम करने के लिए इस विंटर वैरायटी की सीड को लो चिलिंग ट्रीटमेंट दिया गया। लो चिलिंग ट्रीटमेंट मतलब बहुत ही ठंडा करके इसको ट्रीटमेंट दिया गया और फिर इसको स्प्रिंग वैरायटी के साथ ही स्प्रिंग सीजन में प्लांटिंग किया गया और देखा गया कि ये भी मिड समर में फ्लावरिंग कर, अ, करना हार्वेस्ट किया गया। इसका मतलब इसकी इस समस्या को दूर किया गया लो चिलिंग ट्रीटमेंट से। इसी को बोलते हैं वर्नलाइजेशन।
तो हमने क्या किया, एक तरह का ये ग्रोथ प्रमोटरी प्रोसेस है। क्यों? क्योंकि हमने इसकी ग्रोथ को प्रमोट किया है, चार महीने इसकी वेजिटेटिव फेज को घटाया है। मैं क्या बता रहा हूं, ये एक तरह का ग्रोथ प्रमोटरी प्रोसेस है। हमने वेजिटेटिव फेज को सॉर्ट आउट कर लिया है। क्यों? जब फ्लावरिंग आ जाती है तो वहीं से प्लांट का रिप्रोडक्टिव फेज स्टार्ट हो जाता है। तो हमने जो ये जो तीन से चार महीना इसकी खेत में पड़ा रहता था, इसकी इस कमी को ओवरकम करने के लिए हमने लो चिली ट्रीटमेंट किया और देखा कि मिड समर में ये दोनों अब फिर फसल देने लगा। तो हमने किया क्या है, हम बाइनियल को एनुअल बना रहे हैं, जिसे दो सीजन में फसल देना था उसे एक ही सीजन में बना रहे हैं। तो इसका मतलब कि जो वर्नलाइजेशन है वो बाइनियल वाले पौधे पर अप्लाई है, बाइनियल प्लांट पर, ठीक। और अगर बाइनियल है भी तो गेहूं की इस विंटर वैरायटी पर हमने अप्लाई किया है, ठीक। अब अपने अनुभव से बताइए, दवा या इंजेक्शन किसी हेल्दी मनुष्य को नहीं लगाया जाता, हमेशा दवा या इंजेक्शन किसी मरीज को लगाए जो बीमार होता है। हम बीमार को ओवरकम, बीमार से बीमार को बीमारी का ओवरकम करके उसे हेल्दी बनाने के लिए प्रोसेस करते हैं, मेडिसिन देते हैं, ना कि हेल्दी व्यक्ति को और हेल्दी बनाने के लिए। मैं इस समय हेल्दी हूं तो मुझे क्या जरूरत है दवा लेने की, मुझे क्या जरूरत है इंजेक्शन लगवाने की। तो बात को समझिए, इसमें प्रॉब्लम थी तो इस पर वर्नलाइजेशन किया गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। Annual variety, annual spring variety में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, तो इस पर हमें अप्लाई करने की रिक्वायर्ड नहीं है। और यही क्वेश्चन है, can not be performed on that is annual spring variety. बात को समझिए, हम बाइनियल को एनुअल बना सकते हैं, बाइनियल को एनुअल और एनुअल विंटर वैरायटी पर अप्लाई करते हैं। बात को समझिए, जब समस्या होती है तो समाधान ढूंढते हैं, समस्या नहीं है तो समाधान ढूंढने की आवश्यकता ही नहीं। बीमार को स्वस्थ बनाने के लिए दवाएं और इंजेक्शन दी जाती हैं, ना कि स्वस्थ को और स्वस्थ बनाने के लिए। बात को समझिए, तो प्रॉब्लम विंटर वैरायटी में था, इसलिए इस पर लो चिलिंग ट्रीटमेंट किया गया और इसको बनाया गया स्प्रिंग वैरायटी की तरह। इस पर कोई समस्या नहीं थी तो इस पर अप्लाई नहीं करेंगे। अब जब which one of following molecule are utilize as well release during the glycolysis process. अब देखिए, आपको पता है वाटर, वाटर, वाटर जो था वो फॉस्फो, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड से जब फास्फोइनॉल पायरुवेट बना था तो वहां पर वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हुआ था, ठीक। और CO2 और H2O का तो कहीं जिक्र ही नहीं है ग्लाइकोलिसिस में, ठीक है। तो भाई थर्ड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन तो पहले ही बाहर हो गए। पहली बात ग्लाइकोलिसिस में CO2 और ऑक्सीजन का तो कहीं कोई नामो निशान नहीं है, ना रिलीज में है ना उसमें। अब फंसता है मामला एटीपी का। आपको पता है ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कैसे बना था? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जब इसमें एटीपी ऐड हुआ था, ठीक, और फिर उसके बाद से फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से फ्रक्टोज वन सिक्स बाई फॉस्फेट, वहां पर भी एटीपी क्या हुआ, यूटिलाइज हुआ। और आपको पता दो ऐसे step one three bi phosphoglyceric acid से थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड, वहां पर एटीपी मॉलिक्यूल निकलता है। टू फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड से, मतलब फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड से पायरुविक बनता है, तो वहां फिर एटीपी निकलता है। इसका मतलब एटीपी रिलीज भी होता है और यूटिलाइज भी होता है। तो हमारा क्वेश्चन यूटिलाइज और रिलीज दोनों के रेफरेंस में था, इसलिए आंसर सेकंड जाएगा। वाटर केवल रिलीज होता है भाई, और सी ओ टू और एच टू ओ का तो कहीं नामो निशान ही नहीं है। आप देख सकते हैं पूरे प्रोसेस में। मैं क्या बता रहा हूं, आपका क्वेश्चन यूटिलाइज और रिलीज दोनों के रेफरेंस में है, केवल रिलीज के रेफरेंस में नहीं है। ठीक, तो एटीपी आपका यूटिलाइज भी हो रहा है और रिलीज भी हो रहा है, जबकि वाटर केवल आपका रिलीज हो रहा है। ठीक, तो आंसर विल बी सेकेंड। अब देखिए protein enters the Krebs cycle, ये तो बुक की लाइन है कि जब एमिनो एसिड आफ्टर डिमिस होता है तो एंट्री करता है क्रेब्स साइकिल में, पायरुविक एसिड भी कर सकता है, एसिटाइल कोएंजाइम भी कर सकता है, ऑल ऑफ दिस। ये बुक की लाइन थी, इसमें कोई कंसेप्ट नहीं था, आपको बुक की लाइन याद होनी चाहिए थी। अब देखिए total number of four carbon containing compound in Krebs cycle. आपको मालूम है क्रेब्स साइकिल में बनने वाले जो कंपाउंड होते हैं, क्रेब्स साइकिल में कंपाउंड, उनकी जो कैटेगरी होती है वो सिक्स फाइव फोर, छह कार्बन वाला भी होता है, पांच कार्बन वाला भी, चार। तो जो छह कार्बन वाला कंपाउंड है वो है सिट्रिक एसिड, ठीक, cis aconitic acid, cis aconitic acid, isocitric acid, ठीक है, ऑक्सैलो सक्सीनिक एसिड, ठीक। ये ऐसे चार कंपाउंड थे जो छह कार्बन वाले थे, और पांच कार्बन वाला तो आपको पता ही है सर कि अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड, ठीक। और चार कार्बन वाला जो कंपाउंड होता है वो सक्सीनिल कोएंजाइम, उसके बाद सक्सीनिक एसिड, उसके बाद फ्यूमेरिक एसिड, उसके बाद मैलिक एसिड, उसके बाद ओ ए ए ऑक्सैलोएसिटिक एसिड। तो ये पांच कंपाउंड ऐसे थे जो चार कार्बन वाले थे, एक कंपाउंड पांच कार्बन वाला था और चार कंपाउंड छह। तो आपका क्वेश्चन चार वाले के रेफरेंस में था, that is answer will be third. और अगर छह कार्बन वाले से होता तो आंसर विल बी सेकेंड। ठीक है, तो आपसे यहां से पूछा जाएगा कि वो कौन से कार्बन की कैटेगरी है जो क्रेब्स साइकिल में कंपाउंड नहीं बनते हैं। ठीक है, तो क्या बताएंगे, तीन कार्बन, सात कार्बन, जो कि फोटोसिंथेसिस में तीन कार्बन वाला ही बनता है, ठीक है, और सात कार्बन वाला कंपाउंड बनता है। ध्यान रखना, कार्बन की संख्या वहां ज्यादा वेरिएबल है इन कंपेयर टू दिस।
लिखा टोटल नंबर ऑफ साइटोक्रोम, ये तो आपको पता ही होना चाहिए भाई, cytochrome B, C one, C, A और ए थ्री, ये पांच आपको पहले ही दिख गए, काम खत्म। ये तो ये आपका सीक्वेंस भी है और यही आपका नंबर तीन दो पांच, इसमें कोई दिक्कत नहीं। आप देखिए with following statement correct with respect to kidney function regulation. देखिए आपको मालूम है कि जब हम रेगुलेशन की बात करते हैं, रेगुलेशन, ठीक है, तो इसमें हम घटा ऊपर भी जा सकते हैं और नीचे भी जा सकते हैं, जैसी बॉडी की नीड हो। हार्मोन का सिक्रीशन बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, जैसी बॉडी की नीड हो होम्योस्टैसिस मेंटेन करने के लिए। मैं कह रहा हूं कि एडीएच का सिक्रीशन, एडीएच सिक्रीशन तब होगा जब एक्सेस लॉस हो बॉडी से पानी का, एक्सेस लॉस ऑफ वाटर, एक कंडीशन तो ये। दूसरा कंडीशन कुछ ऐसी कंडीशन बन जाए कि वाटर कंजर्वेशन जरूरी है शरीर में, बॉडी में वाटर कंजर्वेशन। दो ऐसी कंडीशन है कि एक्सेस लॉस ऑफ वाटर हो और बॉडी की नीड हो जाए कि भाई हमें वाटर आप कंजर्व करना है, ये नॉर्मल फंक्शनिंग नहीं है, इसीलिए ये डीसीटी पे काम करता है। और आपकी बुक में लिखा है कि कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन होता है वाटर सोडियम का। मैं क्या बता रहा हूं, कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन है कि बॉडी की नीड है कि भाई एक्सेस लॉस ऑफ, एक एक मान लीजिए मैं काम कर रहा हूं गर्मी के दिनों में और मैं बहुत तेज दौड़ने लगा तो पसीना और ज़्यादा होने लगा, नॉर्मल कंडीशन में काम कर रहा था तो बात एक थी और बहुत तेज दौड़ने लगा पसीना बहुत होने लगा, तो अब हमें वाटर कंजर्व करना तो एडीएच निकलेगा। मैं क्या मतलब बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो पसीना हो तो बॉडी की नीड है कि भाई पानी कंजर्व करो तो एडीएच निकलेगा। अब इस समय जाड़े का मौसम है, ठीक, तो पसीना हो नहीं रहा है तो एडीएच निकलने का कोई मतलब नहीं रहा। मैं क्या बता रहा हूँ, रेगुलेशन का मतलब ज़्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है, जैसी बॉडी की नीड होती है होम्योस्टैसिस मेंटेन करने के लिए। तो अब हमारा क्वेश्चन इसी बात पे है, किडनी कैसे काम करती है कि जैसी शरीर की नीड होती है। अब कह रहे हैं कि when someone drinks lot of water, मतलब एक व्यक्ति पानी बहुत ज़्यादा पी रहा है तो पानी नॉर्मल यूरिनेशन तो ही तो होगा। आप ज़्यादा पानी पी लेंगे तो ऐसा थोड़ा कि दस लीटर यूरिन आप डिस्चार्ज करेंगे, आप भले आठ लीटर सात लीटर पानी पिए तो आप लॉट्स ऑफ वाटर अगर पानी पी रहे हैं तो फिर वाटर कंजर्व करने की जरूरत नहीं है। और अगर नॉर्मल यूरिनेशन आप कर रहे हैं तो एक्सेस लॉस ऑफ वाटर है ही नहीं। मैं क्या कह रहा हूँ, excess loss of water, normal urination जो है वो एक्सेस लॉस ऑफ वाटर नहीं है। तो मतलब लॉट्स ऑफ वाटर अगर कोई आदमी पानी बहुत ज़्यादा पी रहा है, अत्यधिक पानी, तो मान लीजिए नॉर्मल यूरिनेशन आप करते भी हैं और पसीने का कहीं इसमें कोई जिक्र नहीं है, तो फिर एडीएच निकलने का कोई महत्व नहीं रहा। ठीक, अब लिखा exposure to cold temperature stimulate ADH release. अब देखिए बहुत तेज ठंड पड़ रही है तो स्वेटिंग नहीं होगी, पसीना नहीं बहेगा, तो पानी का लॉस नहीं होगा। मैं क्या बताऊं, जब लॉस होगा तो एडीएच निकलेगा, तो एडीएच रिलीज सप्रेस होना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर सप्रेस होना चाहिए था और ये सेंटेंस पहला सही है। An increase in glomerular blood flow, देखिए जीएफआर जब घटता है, डिक्रीज, जब जीएफआर घटता है तो रॉस मैकेनिज्म एक्टिवेट होता है। घटे हुए जीएफआर को बढ़ाने के लिए रॉस मैकेनिज्म एक्टिवेट होता है, रेनिन एंजियोटेंसिन, ठीक है, एल्डोस्टेरोन सिस्टम। तब ये गड़बड़ है, क्यों? Decrease in glomerular blood flow stimulate formation of angiotensin second, तो ये सेंटेंस गड़बड़ है। ड्यूरिंग समर, गर्मी के दिनों में body losses lots of water, lots मतलब अत्यधिक पसीना निकल रहा है, by evaporation the AD release of ADH suppress नहीं बढ़ेगा, ये इंक्रीज करेगा भाई। क्यों? जब लॉट्स ऑफ वाटर पसीना बहुत ज्यादा हो रहा है तो हमें वाटर कंजर्व करना है, इसलिए एडीएच का निकलना मैंडेटरी है। मैं क्या बता रहा हूँ, रेगुलेशन का मतलब घटाना बढ़ाना दोनों होता है। बॉडी की नीड जैसी होती है उस हिसाब से बॉडी अपने आप को एडजस्ट करती है। जाड़ा बहुत तेज है, ठंड बहुत तेज पड़ रही है तो पसीना हो नहीं रहा तो एडीएच निकले कोई महत्व नहीं है। आप पानी बहुत पी रहे हैं और कर रहे हैं नॉर्मल यूरिनेशन तो भी एडीएच निकलने का कोई महत्व नहीं है। और जीएफआर को घटाने के लिए रॉस मैकेनिज्म एक्टिवेट होता है तो उसका कोई महत्व नहीं है। तो ये किडनी फंक्शन रेगुलेशन से ये क्वेश्चन था और ये भी पीवाईक्यू है, ठीक। तो आंसर will first लिखा how many matching are correct, ये तो आपको पता है कि पीसीटी में 70 टू 80 परसेंट इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, ये ठीक है। अब काउंटर करंट मैकेनिज्म में इसमें दिक्कत हुई। काउंटर करंट मैकेनिज्म जो होता है वो कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन ऑफ फिल्ट्रेट, ठीक, फिल्ट्रेट, यही आगे चल के जब कलेक्टिंग डक्ट में पहुंचेगा तो वहां पर यूरिन टर्म लग जाएगा। इसका मतलब जितना कंसंट्रेशन आप फिल्ट्रेट कर रहे हो उतना ही कंसंट्रेशन आपकी यूरिन की हो रही है। तो ये इनडायरेक्ट मैचिंग है। आप कंसंट्रेशन ऑफ फिल्ट्रेट बोलो वही आगे चल के यूरिन बन जाएगी, तो कंसंट्रेशन ऑफ यूरिन ये मैच कर रहा है भाई। अब देखिए रीनल कार्पसल क्या चीज है, रीनल, क्योंकि यूरिन का टर्म हम कलेक्टिंग डक्ट से लेते हैं, रीनल कार्पसल को ही हम मेल्पिगियन बॉडी बोलते हैं, ठीक है। इसमें दो चीजें, बॉमन्स कैप्सूल और ग्लोमेरुलस, ठीक। रीनल कार्पसल या मेल्पिगियन बॉडी में बॉमन्स कैप्सूल होता है या और ग्लोमेरुलस मिलके, ये दो स्ट्रक्चर मिलके इसका निर्माण करते हैं। और ग्लोमेरुलस ही वो चीज, वो कैपिलरी का या ब्लड वेसल्स का नेटवर्क होता है जहां फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड होता है, फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड। और यही है फर्स्ट स्टेप यूरिन का। यूरिन के तीस, यूरिन फॉर्मेशन के तीन स्टेप थे, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, रीएब्जॉर्प्शन ऑफ सिक्रीशन। तो जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन है वो ग्लोमेरुलस से होता है, इसका मतलब ग्लोमेरुलस पार्ट है रीनल कार्पसल का, तो ये फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड इससे मैच कर रहा है, ठीक। डायरेक्ट ना सही इनडायरेक्ट। और आपको पता है कि काउंटर करंट मैकेनिज्म में दो स्ट्रक्चर सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं, एक होता है वासा रेक्टा एक वासा रेक्टा और एक हेनले लूप, ठीक। हेनले लूप जो होता है ये किडनी का पार्ट है और वासा रेक्टा ये एफरेंट आर्टेरियोल की फाइन ब्रांचेस थी नेटवर्क की। आपके पेपर में था भी कि ये है का एक माइन्यूट वेसल्स है, ठीक है, ये माइन्यूट वेसल्स है भाई, ये ध्यान रखो, ये ब्लड सर्कुलेटरी का पार्ट है और ये आपका हेनले लूप उसका पार्ट है, ठीक। तो रीएब्जॉर्प्शन ये तो आपकी बुक की लाइन है, और कंसंट्रेशन ऑफ फिल्ट्रेट ही कंसंट्रेशन ऑफ यूरिन है, ठीक। और रीनल कार्पसल में दो चीजें होती हैं, बॉमन्स कैप्सूल, ग्लोमेरुलस, और ग्लोमेरुलस में ही फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड होता है जो कि फर्स्ट स्टेप है यूरिन फॉर्मेशन का, तो ये ठीक है। और काउंटर करंट मैकेनिज्म में दो चीजें, दो स्ट्रक्चर, हेनले लूप और वासा रेक्टा, तो इसकी इसी चारों में ए बी सी डी चार, that is fourth answer is second. अब लिखा रेस्पिरेटरी क्वोशेंट डिपेंड ऑन, अब देखिए आपको पता था आर क्यू का formula, that is volume of CO two evolved, ठीक। आर क्यू का फॉर्मूला कुछ इस तरह से था, आपको पता है, वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन कंज्यूम, ठीक, ये तो फॉर्मूला है। और रेस्पिरेशन जो है, रेस्पिरेशन एक केटाबोलिक प्रोसेस है, नॉर्मली मैं नॉर्मली बोल रहा हूं केटाबोलिक है, ऑक्सीडेशन है, दैट इज ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल सिंपल मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होता है, ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है, ठीक। तो जो ये रिडक्शन वाला ऑप्शन है तो पहले ही गया मैदान से, ठीक। और ये डिपेंड करता है रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट की टाइप पर, ये कौन सा रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट जो होता है वो यूटिलाइज हो रहा है रेस्पिरेशन में, तो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट की टाइप पर डिपेंड करता है, type of respiratory substrate use during respiration, it is third answer. अब कुछ बच्चे नंबर ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल पे आ गए, उन्होंने कहा सर वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन को ही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल मान ले। ये आपका एवोगैड्रो लॉ कहता है कि at NTP number of volume of the gas is directly proportional number of mole, और नंबर ऑफ मोल को नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी कोरिलेट कर सकते हैं, लेकिन वो एनटीपी पे लिखा होता। मान लीजिए आपको एनटीपी से छोड़िए, रिडक्शन तो कभी हो ही नहीं सकता रेस्पिरेशन, बात खत्म, ठीक है। तो रिडक्शन कभी हो ही नहीं सकता रेस्पिरेशन, तो इसको आप यहाँ से भी कर सकते। कुछ बच्चों ने कहा कि sir number of oxygen molecule अगर हम जोड़ लें तो, तो हमने कहा भाई रिडक्शन कैसे आप करा लोगे, ठीक है। तो ये पहला तो अगर काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म कोई मतलब ऑर्गेनिज्म कोई भी हो, यूकैरियोटिक सेल है तो एरोबिक रेस्पिरेशन सब में एक समान है भाई, कोई भी यूकैरियोटिक सेल होगी तो ग्लाइकोलाइसिस, ईटीएस और क्रेब्स साइकिल सब वही होंगे जो उसमें थे, ठीक। तो इसमें कोई मतलब नहीं। और रेस्पिरेटरी पाथवे ग्लाइको नहीं, रेस्पिरेटरी पाथवे कोई मतलब नहीं, क्यों? क्योंकि ये ऑक्सीजन सी ओ टू जहां जहां इवॉल्व होगी उससे मतलब है, तो ये डिपेंड करता है रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट पर, ठीक। अब रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट क्या क्या हो सकते हैं सर? फैट हो सकता है क्या? यस। प्रोटीन हो सकता है क्या? बिल्कुल। कार्बोहाइड्रेट भी हो सकता है, ठीक। इ-, इन दोनों का लेस देन वन, इसका एक ऑर्गेनिक एसिड, ठीक है, ऑर्गेनिक एसिड का ग्रेटर देन वन। अब एक आपके पेपर में क्वेश्चन था, ध्यान सुनिए, ठीक है, कि फर्मेंटेशन में क्या होता है सर जी? फर्मेंटेशन आपकी इसी पेपर में मैचिंग था, तो फर्मेंटेशन भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एल्कोहलिक, एल्कोहलिक और एक होता है लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। ठीक, एल्कोहलिक फर्मेंटेशन और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। आपको पता है कि फर्मेंटेशन एक एनएरोबिक प्रोसेस है, एनएरोबिक प्रोसेस, इसमें कहीं पर भी आपका ऑक्सीजन का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, तो इन्वॉल्वमेंट नहीं, इसका मतलब जो आपकी आरक्यू का ये फॉर्मूला है CO2 ऊपर ऑक्सीजन नीचे, तो ऑक्सीजन तो यहाँ है ही नहीं, तो ये तो जीरो हो गया। Something upon zero is infinite, ये आपको पता है। तो यहाँ एल्कोहलिक फर्मेंटेशन में CO2 तो होती है लेकिन ऑक्सीजन नहीं होती, तो यहाँ तो इनफाइनाइट है, लेकिन लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन में CO2 भी नहीं होती, तो यहाँ जीरो है। बात को समझिए, फर्मेंटेशन में ऑलवेज इनफाइनाइट नहीं होता, मैं क्या बताऊं, समथिंग अपॉन जीरो इज इनफाइनाइट। तो एल्कोहलिक फर्मेंटेशन CO2 निकलती है लेकिन ऑक्सीजन नहीं है, तो इसलिए इनफाइनाइट। और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन में CO2 भी नहीं है, ऑक्सीजन भी नहीं, इसलिए जीरो। तो अगर आपसे पूछा जाए कि किसी दिए गए रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट के लिए आरक्यू की वैल्यू क्या हो सकती है, जीरो हो सकती है, less than one, more than one, एक, इनफाइनाइट, सब कुछ हो सकता है। तो आरक्यू की पॉसिबिलिटी कुछ भी हो सकती है, इनफाइनाइट भी हो सकता है, less than one, more than one, one, zero भी हो सकता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये तो आपके, अ, जो था क्वेश्चन आपके किडनी के डायग्राम से, तो आपको पता होना चाहिए भाई। ठीक, किडनी का डायग्राम तो आपको पता होना चाहिए। ठीक, मैं ऐसे बना रहा हूं, ठीक है, ठीक है, देखिए ये पोर्शन आपका कार्टेक्स हो गया बाहर वाला, ठीक, ये कार्टेक्स हो गया, और ये जो बीच बीच में, और ये वाला पोर्शन आपका जो है इससे, ठीक, ये कुछ इस तरीके से जो बने हुए हैं, ये पोर्शन आपका मेडुला का हो गया। अब जो मेडुला होती है वो छोटे छोटे पिरामिड्स पे डिवाइड होती है, ठीक है, तो इसी को बोलते हो आप मेडुलरी पिरामिड। तो जो पिरामिड का टर्म है, ठीक है, मेडुलरी पिरामिड, तो पिरामिड का जो ये मेडुलरी पिरामिड है, ये पिरामिड मेडुला के लिए बोला गया। और ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं इसी को बोलते हैं कैलाइसिस, ठीक है। अब देखिए जो ये आपका, जो आपका कॉर्टेक्स है, इसका जो इनवर्ड एक्सटेंशन आप देख रहे हो, ये अंदर अंदर की तरफ इनवर्ड एक्सटेंशन ऑफ कॉर्टेक्स, इसी को बोलते हो रीनल कॉलम्स ऑफ बर्टिनी।
रीनल कॉलम्स ऑफ बर्टिनी क्या है? Inward extension of cortex between medullary pyramid, तो इसी को आपको बोलते हैं रीनल कॉलम्स ऑफ बर्टिनी। तो पहला लिखा कि outer cortex and inner medulla are the two zones in kidney, ये बिल्कुल सही है। Medulla is divide to few renal pyramids, यही है रीनल पिरामिड, ये भी सही है। पिरामिड प्रोजेक्ट, ये जो पिरामिड है ये प्रोजेक्ट हो रहे हैं कैलाइसिस में, ये भी सही है। और inward extension of cortex between medullary pyramids is called renal columns of Bertini. तो ये चारों सेंटेंस सही थे। बच्चों को ये जो पिरामिड में कंफ्यूजन होगी, सर ये पिरामिड का टर्म कहाँ है, मेडुला जो होता है मेडुलरी पिरामिड के रूप में छोटे छोटे ग्रुप में बटा होता है, तो इसलिए ये सेंटेंस सही है। That is none of these, क्यों, इसमें से कोई गलत नहीं है। ठीक, तो प्यारे बच्चों मेरा सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, क्या इंप्लीमेंट चाहते हैं, क्या सुधार चाहते हैं, ठीक है, वही बताइए। और हमारी टीम बिल्कुल लगी हुई है, हमारे सीनियर साथी doctor Shailendra Mishra sir, Sangam sir, Manish sir ने पेपर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, बहुत कुछ सिखाया है उन लोगों ने अपने सेशन में, और मैंने भी बहुत कुछ सीखा है। ठीक है, okay, thank you for watching the video, bye bye.